हेलो नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे सिन्धु घाटी सभ्यता। और ये जो हमारी सीरीज है ये यूपीएससी के एग्जाम को लेकर स्टेट पीसीएस जैसे कि HCS, RAS, UPPCS, BPSC वगैरह जितने भी हैं स्टेट एग्जाम हैं उनके एग्जाम को लेकर हमने ये सीरीज चलाई है। और ये सीरीज कंप्लीट फ्री है यूट्यूब के ऊपर और इसकी पीडीएफ भी फ्री है। इसके हमने तीन लेक्चर पहले कर लिए थे प्राचीन भारत के, आज अपना चौथा लेक्चर है, लेक्चर चौथा है लेकिन आज सिन्धु घाटी सभ्यता का लेक्चर है और ये लेक्चर आज संपूर्ण लेक्चर रहेगा। कंटेंट की अगर बात करूं मैं तो कंटेंट इसमें आपका एनसीईआरटी का है और कुछ स्टैंडर्ड बुक से लिया गया है। और कंटेंट से एक बार मैं आपको रूबरू करवा देता हूं कि कंटेंट किस प्रकार का रहेगा। मैपिंग के साथ स्टार्ट करते हुए हम इस प्रकार का कंटेंट है लेके आए हैं आपके लिए। तो कंप्लीट, ठीक है, कंप्लीट कंटेंट मिलेगा आपको। इसमें जितना कंप्लीट कंटेंट है इसके बाद आपको कोई बुक पढ़ने की आवश्यकता नहीं होगी, क्योंकि एनसीईआरटी से, जो कि पुरानी एनसीईआरटी है, रामशरण शर्मा द्वारा लिखी गई है वो, ठीक है, और जो स्टैंडर्ड बुक होती है मार्केट में उनसे कंटेंट इकट्ठा करके एक साथ का इसको कंबाइन किया गया है। और यहाँ आप देख सकते हो कि जो भी है प्रत्येक यहाँ हड़प्पा के बारे में, मोहनजोदड़ो के बारे में या सिन्धु घाटी सभ्यता की जीवन शैली के बारे में, राजनीतिक जीवन के बारे में बहुत कुछ, जितना भी कुछ हो सके ना, सबका कुछ, सबका सब कुछ लिखा गया है यहाँ पे, ठीक है। पूर्ण रूप से आपको एक बार ये देख लेनी है और फिर इसके बाद आपको कोई भी दोबारा शायद ही वीडियो देखनी पड़े, क्योंकि जितना कंटेंट है इस टॉपिक का, जितना बनता है, जितने आपके एमसीक्यूज बन सकते हैं, जितने आपके पॉइंट बन सकते हैं, सारे के सारे इसमें शामिल किए गए हैं। और ये जो भी है पढ़ाया जाएगा इसकी पीडीएफ आपको ऐप के ऊपर मिल जाएगी। ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ठीक है। ऐप डाउनलोड करें Shikshayug 2.0, वहां से आप ये पीडीएफ डाउनलोड करें। और सारा का सारा पढ़ाने के बाद लास्ट में हमने इसके कुछ की पॉइंट भी दे रखे हैं, कहाँ से स्टार्ट होते हैं, जैसे कि इसके लास्ट के की पॉइंट भी हैं यहाँ से, ये कम से कम 30-35 की पॉइंट हैं जो कि सारे के सारे करवा दिए गए थे टाइप टू टाइप में। अगर फिर भी कोई पॉइंट बच जाता है तो लास्ट के हमने की पॉइंट भी जोड़ रखे हैं ताकि स्टूडेंट्स इनमें से भी क्वेश्चन को कलेक्ट कर सके और यानी कि जो भी पॉइंट हाईलाइट है, यानी कि जो भी इंपॉर्टेंट है उनको हाईलाइट कर रखा है। आपको कोई भी दिक्कत नहीं है, आपको लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, आप अपनी हैंडराइटिंग में इसको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हाँ, बाद में इसका प्रिंट निकलवा सकते हो, अपने फ़ोन में बार बार आप पढ़ भी सकते हो। तो ये लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। लेक्चर अपना स्टार्ट होता है यहाँ से, सिन्धु घाटी सभ्यता, प्राचीन भारत का संपूर्ण इतिहास हम पढ़ेंगे यूट्यूब के ऊपर। और ये आपका IAS, HCS, UPPCS, BPSC, RACTC के एग्जाम के लिए फायदेमंद है। और ये Shikshayug 2.0 ऐप से आप इसको डाउनलोड कर लेना, इस पीडीएफ को जो भी यहाँ पे आज क्लास चलेगी।
तो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। तो ये जो हड़प्पाकालीन है या जो भी है इसके बारे में हम पढ़ेंगे। हड़प्पाकालीन नगर है, सिंधु घाटी सभ्यता, जितने भी शब्द यूज होते हैं आपके यहाँ पे, तो वो एक क्षेत्र है, कोई भी क्षेत्र। तो सबसे पहले उस क्षेत्र के बारे में पढ़ेंगे कि वो क्षेत्र कितना है। फिर हम ये भी पढ़ेंगे कि इसका नाम क्यों पड़ा, सिंधु घाटी सभ्यता क्यों पड़ा, हड़प्पा सभ्यता क्यों पड़ा, ये सारे के सारे पॉइंट्स हम पढ़ेंगे और बहुत जितना भी कुछ है सब कुछ देखेंगे। तो सबसे पहले है हड़प्पाकालीन नगर, ठीक है। ये हड़प्पाकालीन नगर है, ये इसका विस्तार था, ये त्रिभुजाकार था, त्रिभुजाकार आकार का था ये। क्यों था? क्योंकि इसका ऊपरी पॉइंट है जो नॉर्थ साइड है, ये नॉर्थ साइड है, ठीक है, ये आपका नॉर्थ साइड है। नॉर्थ साइड में इसका ऊपरी पॉइंट या नॉर्थ साइड में मांडा है जो जम्मू कश्मीर में पड़ता है, और जो दक्षिणी साइड है वो दैमाबाद है जो कि गुजरात में पड़ता है। पूर्वी साइड की बात करते हैं, ठीक है, ये साउथ है, ये ईस्ट साइड है। ईस्ट में कौन सा है? ये आलमगीरपुर है जो उत्तर प्रदेश में है, और पश्चिमी है इसका वेस्ट साइड है जो कि सुतका गेंडोर है जो कि पाकिस्तान में पड़ता है, ठीक है। इस इस क्षेत्र के बीच में, ठीक है, इस क्षेत्र के बीच में ये सिंधु घाटी सभ्यता है, ठीक है, इस क्षेत्र के बीच में ये सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार हुआ था, ठीक है। अब इसका कितना क्षेत्रफल है, सारी की सारी बातें यहाँ हम देखेंगे, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता इसको इसलिए कहा जाता है कि ये एक नदी है, सिंधु नदी, ठीक है, ये सिंधु नदी है, इसके ऊपर ज्यादा शहर पाए गए हैं, यानी कि नदियों के किनारे पे सिंधु नदी सबसे बड़ी नदी थी यहाँ की, और यहाँ ज्यादा शहर होने के कारण इसको सिंधु घाटी सभ्यता बोला गया, यानी कि सिंधु के आजू बाजू जितने भी शहर थे इसके वजह से। और हड़प्पा सभ्यता इसको इसलिए बोला जाता है कि जो पहले बार जो पहली बार पहला स्थल जो खोजा गया था वो हड़प्पा था, ठीक है। हड़प्पा नाम का शहर सबसे पहले खोजा गया था, इसलिए इसको हड़प्पा सभ्यता बोलते हैं। सिंधु नदी पर ज्यादा थे पॉइंट इसके, इसलिए इसको सिंधु घाटी सभ्यता बोलते हैं। अब चलते हैं इसके विश्लेषण की तरफ। सिंधु सभ्यता यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता भौगोलिक विस्तार उत्तर में मांडा जो जम्मू में पड़ता है, उत्तर में मांडा जो जम्मू में पड़ता है, दक्षिण में नर्मदा नदी के मुहाने पर यानी कि नर्मदा नदी पर पड़ता है इसका गुजरात में दैमाबाद, पश्चिम में सुतका गेंडोर और पूर्व में आलमगीर उत्तर प्रदेश जो मेरठ के पास है, ठीक है, यहाँ पे पड़ता है। इस क्षेत्र में ये सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार हुआ था। अब इसके अंदर जितने भी शहर आएंगे, जैसे मोहनजोदड़ो आएगा, मेहरगढ़ आएगा, और भी आएंगे, बनावली आएगा, कालीबंगा आएगा, रोपड़ आएगा, ये जितने भी आएगा, लोथल, रंगपुर जो भी हैं, सारे के सारे क्षेत्र के बारे में हम एक एक करके पढ़ेंगे। और किस किस क्षेत्र में उत्खनन के द्वारा क्या क्या पॉइंट्स मिले, क्या क्या चीज़ें मिली हैं, कहाँ पे कुछ जो भी कुछ मिला हुआ है, कहाँ पे भी, ठीक है, हल मिला हुआ है, या आदमी के यानी कि उसके कुछ भी अवशेष हैं, आदमी के साथ कुत्ता जलाने के अवशेष हैं, दफनाने के अवशेष हैं, ऐसे ऐसे पॉइंट बहुत आएंगे जो कि एग्जाम में ही पूछे जाते हैं। सारे के सारे यहाँ पे हम कवर करके चलेंगे। तो अब चलते हैं फर्स्ट पॉइंट पे। तो आप क्लास को आराम से देखेंगे, लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि पीडीएफ आपको मिल जाएगी जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है।
तो यहाँ से देखते हैं फर्स्ट पॉइंट, सर्वप्रथम चार्ल्स मेसन ने 1826 में, समय था 1826 का, और क्या था कि पाकिस्तान के एक क्षेत्र में कुछ लोग है ना जमीन से ईंटें निकाल के मकान में यूज कर रहे थे। तो उन्होंने सोचा कि यहाँ पे ऐसा क्या है कि ये बार बार ईंटें निकाल रहे हैं, ऐसी क्या है। तो तब उस समय उन्होंने बताया था कि यहाँ कोई ना कुछ पहले हुआ है, लोग रहे हैं, यहाँ कोई सभ्यता हुई है, वहां से इनके अवशेष हैं। उन्होंने चार्ल्स मैसन ने 1826 में सिंधु सभ्यता का पता लगाया था, जिसका सर्वप्रथम वर्णन उनके द्वारा 1842 में अपनी एक पुस्तक लिखी थी, उसमें लिखा था। ठीक है, भारत में तो सबसे पहले क्वेश्चन यही बन जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता का पता सबसे पहले किसने लगाया था। अब ये नहीं करना कि 1921 में दयाराम साहनी ने, उससे पहले भी ये चर्चा कर चुके थे 1826 में। ठीक है, 1826 में कौन? Charles Masson. तो एक क्वेश्चन तो यहाँ से भी बन जाता है। ठीक है, क्वेश्चन एक यहाँ से भी बन जाता है कि सर्वप्रथम चार्ल्स मेसन ने 1826 में सिंधु सभ्यता का पता लगाया था। फिर भारत में प्राग ऐतिहासिक स्थलों की खोजने का कार्य है। भारत में जो पुराने ऐतिहासिक स्थल हैं, प्राग ऐतिहासिक स्थल हैं, उनका खोजने का कार्य किसका है? तो क्वेश्चन नंबर दो यहाँ से भी बन जाता है कि ये भारतीय पुरातत्व एवं सर्वेक्षण विभाग का कार्य होता है, उसके पुरातात्विक स्थल के खोजने का। ठीक है, इसके आगे है भारतीय पुरातत्व विभाग के जन्मदाता किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन भी कई बार आया है। ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है एग्जाम में, छोटे छोटे एग्जाम में भी आया है। अलेक्जेंडर कनिंघम। ठीक है, भारत के पुरातत्व विभाग के जन्मदाता किसको कहा जाता है? अलेक्जेंडर कनिंघम। भारत के पुरातत्व विभाग के जन्मदाता किसको कहा जाता है? अलेक्जेंडर कनिंघम को। ये क्वेश्चन, ये जो तीन के तीन है, यानी कि एक ये पॉइंट और एक ये पॉइंट, ये दो पॉइंट काफी बार पूछे गए हैं एग्जाम। भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना का श्रेय, ठीक है, पुरातत्व विभाग की स्थापना का श्रेय किसको दिया जाता है? वायसराय लॉर्ड कर्जन को। ठीक है, लॉर्ड कर्जन को, लॉर्ड कर्जन को इसका श्रेय दिया जाता है। इनके समय में ही इसकी स्थापना हुई थी भारतीय पुरातत्व एवं सर्वेक्षण विभाग की। अब समय आता है ऐसे चलते चलते 1921 का। 1921 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के तत्कालीन अध्यक्ष, उस टाइम पे अध्यक्ष कौन थे? सर जॉन मार्शल। ठीक है, सर जॉन मार्शल उस टाइम के अध्यक्ष थे और इनके नेतृत्व में पुरातत्वविद, ठीक है, पुरातत्वविद कौन थे? दयाराम साहनी। इन्होंने उत्खनन किया सबसे पहले। ठीक है, अब अध्यक्ष कौन थे? पुरातत्व विभाग के सर्वेक्षण विभाग के अध्यक्ष सर जॉन मार्शल, और पुरातत्वविद कौन थे? दयाराम साहनी। इन्होंने क्या किया था? इसको खोजा था, यानी कि उत्खनन किया था। और यहाँ सबसे पहले हड़प्पा का पता लगाया था। सबसे पहले हड़प्पा का पता लगाने पर इसको हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता का भी नाम इसको दिया गया है, क्यों? सबसे पहले इसकी खोज हुई थी हड़प्पा नामक स्थान की, इसलिए इसको हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, हाँ, ये लिखा भी है, हड़प्पा सभ्यता रखा गया था। सबसे पहले हड़प्पा नामक स्थान की खोज हुई थी, इसलिए हड़प्पा सभ्यता भी इसका नाम रखा गया है। तो जितने भी चार पांच पॉइंट होते थे इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे आप याद करते चलें बार बार। ठीक है, और पीडीएफ आप डाउनलोड कर लेना।
इसके आगे है सिंधु घाटी सभ्यता। सिंधु घाटी सभ्यता कांस्य युगीन थी, कांस्य का युग था सिंधु घाटी सभ्यता में। लोहे के बर्तन नहीं थे, लोहे के हथियार नहीं थे सिंधु घाटी सभ्यता में। कांस्य के बर्तन, कांस्य के हथियार जो भी थे, कांस्य पता चल गया था। हमने जब पढ़ा था ना पाषाण काल, तो हमने पढ़ा था कि पाषाण के बाद धातु युग स्टार्ट होता है, तो सबसे पहले किसका प्रयोग होता है, ठीक है, तांबे का, ठीक है, किसका पता होता है, तांबे का। और यहाँ से तांबे से कांस्य युग में भी आ चुके थे, जिसका उद्भव ताम्र पाषाण काल में भारत के पश्चिमी क्षेत्र में हुआ था। सिंधु घाटी सभ्यता का पश्चिमी क्षेत्र क्यों बताया गया है, जैसे कि यहाँ देखते हैं हम पश्चिमी क्षेत्र, ये भारत का जम्मू कश्मीर है, ये गुजरात है, ये यहाँ तक का भारत है, ठीक है। भारत का क्षेत्र कहाँ तक पड़ता है, भारत का क्षेत्र यहाँ से यहाँ तक पड़ता है, तो यहाँ से यहाँ तक का जो भारत का क्षेत्रफल क्षेत्रफल पड़ता है, इसमें से ये देखो ये पश्चिमी क्षेत्र है, ठीक है, और ये कुछ पाकिस्तान का है, तो ये उत्तर पश्चिम में पड़ता है। सिंधु घाटी सभ्यता का जो क्षेत्र हुआ था, इसका विस्तार भारत के अलावा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के क्षेत्रों में था, ठीक है। भारत के पश्चिमी क्षेत्र में, भारत के पश्चिमी क्षेत्र में, इसके अलावा ये पाकिस्तान में और अफगानिस्तान में भी इसका विकास हुआ था। वह उत्तर से दक्षिण तक लगभग 1100 किलोमीटर का क्षेत्रफल है, ठीक है। उत्तर से दक्षिण का जो क्षेत्रफल है वो कितना है, 1100 किलोमीटर का, ठीक है। उत्तर से दक्षिण का 1100 और पूर्व से पश्चिम का लगभग 1600 किलोमीटर, ठीक है। यानी कि आप देख सकते हो उस मैप में उत्तर से दक्षिण का कितना है, यानी कि यहाँ से नॉर्थ से साउथ का कितना है, 1100 किलोमीटर है, ठीक है, 1100 किलोमीटर है। और इधर से यानी कि ईस्ट वेस्ट कितना है, 1600 किलोमीटर है, ठीक है, 1600 किलोमीटर है। इसके आगे चलते हैं हम। अभी तक उत्खनन तथा अनुसंधान द्वारा करीब 2800 स्थल ज्ञात हुए हैं, 2800 स्थल खोजे जा चुके हैं। और आपके एग्जाम में 2800 स्थल याद आप नहीं रख सकते, यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। कुल मिला के 10 से 12 जो इंपॉर्टेंट हैं वहां से ही क्वेश्चन पुट होते हैं और वहीं से पूछे जाते हैं। और अभी इसी के ऊपर रिसर्च चल रही है। पहले इसको माना जाता था कि ढाई हज़ार ईस्वी पूर्व ये सिंधु घाटी सभ्यता थी, लेकिन अब नई खोज के अनुसार इसको माना जाता है कि 8000 साल पुरानी सिंधु घाटी सभ्यता है। ये उससे पहले यानी कि जो पहले की किताबों में है उससे अब नई खोज में ये कुछ और भी पुरानी बताई गई है, ठीक है। तो इसके ऊपर रिसर्च भी अभी तक चली हुई है। सिंधु घाटी सभ्यता अपने त्रिभुजाकार स्वरूप में थी। ये क्वेश्चन ने पूछा उसका आकार कैसे था, चतुर्भुजाकार, त्रिभुजाकार, ठीक है, त्रिभुजाकार थी। किस प्रकार, आप एक बार फिर मैप देख सकते हैं, मैं फिर दिखाना चाहूंगा। ये कुछ इस प्रकार का है, तो थोड़ा सा चार भुजा लेकिन लगभग सा करके ये इस प्रकार से, और एक ये साइड ज्यादा निकली हुई, इसलिए इसको त्रिभुजाकार के आकार में बोला जाता है, ठीक है, इसलिए इसको त्रिभुजा आकार में बोला जाता है। सर जॉन मार्शल के दिशा निर्देश में राखल दास बनर्जी द्वारा, ठीक है, जॉन ये क्या था, जॉन मार्शल, इनके निर्देशन में राखल दास बनर्जी द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल मोहनजोदड़ो, ठीक है, ये दूसरा स्थल था, ये सेकंड स्थल था भाई, ये सेकंड था। मोहनजोदड़ो कौन सा दूसरा स्थल खोजा गया था, दूसरा स्थल था। पहला कौन सा था? हड़प्पा, ये खोजा गया दूसरा स्थल था, ठीक है, मोहनजोदड़ो, इसकी खोज 1922 में हुई थी और ये सिंधु नदी पर है, ठीक है। और हड़प्पा नामक स्थल जो खोजा गया था वो रावी नदी पर था। हड़प्पा किस नदी पर था? रावी नदी पर था, ठीक है। मोहनजोदड़ो किस नदी पर खोजा गया था? सिंधु नदी पर, ठीक है, सिंधु नदी पर। आगे चल के इनकी सभी की चर्चा करेंगे, बट एक बार फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, जो हड़प्पा है ये किस नदी पर था? हड़प्पा, ठीक है, हड़प्पा किस नदी पर था? ये हड़प्पा था रावी नदी पर, ठीक है, रावी नदी पर। और ये सिंधु, ये कौन सा था? मोहनजोदड़ो था किस पर? सिंधु नदी पर। अब जो पता चलता है कि ये कितने पुराने हैं, आपको कैसा पता चला कि भाई ये कितने पुराने हैं? एनसीईआरटी पढ़ोगे सिक्स्थ क्लास की तो उसमें सबसे पहले एक वो लड़की है, नाम क्या है उसका, वो न्यूज़पेपर देख रही है और देख रही है कि, कि आज से इतने साल पहले, सौ साल पहले, ठीक है, एनसीईआरटी जब आप पढ़ोगे सिक्स क्लास से ट्वेल्थ क्लास, वहाँ पे देखोगे तो उन्होंने बताया है उसमें कि आप दस साल, बीस साल, पचास साल पहले का पता लगा सकते हो, क्योंकि आपको कोई बता सकता है, कल की न्यूज़ आप टीवी में, अखबार में देख सकते हो। सौ साल पहले की कोई आपका, यानी कि साठ सत्तर साल पहले की आपका कोई दादा परदादा बता सकता है, लेकिन हज़ारों साल का आपको कौन बताएगा कि हज़ारों साल पहले ऐसी घटना है, ठीक है। या तो कुछ लिखित दस्तावेज हो, जैसे कि हमने पढ़ा था वेद पढ़ा था, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद वगैरह में, ठीक है, या किसी और राइटर की बुक हो जो कि उस टाइम के थे, जैसे इब्न बतूता वगैरह थे, ठीक है, या फिर कुछ ऐसी वस्तुएं मिली हैं जिनके ऊपर कुछ लिखा गया है, या कुछ ऐसी वस्तुएं जो यूज की गई थी, तो कार्बन डेटिंग विधि से का पता लगाया जा सकता है कि ये वस्तु कितनी पुरानी है। इसी आधार पे क्या है, रेडियो कार्बन डेटिंग, जिसको सी चौदह एक नवीन पद्धति है, जिसके आधार पे पता लगाया गया था कि जो सिंधु घाटी सभ्यता वो ढाई हजार से सत्रह सौ पचास ईस्वी पूर्व है। लेकिन ये नई नई खोज के अनुसार ये आठ हजार साल पुरानी मानी गई है, लेकिन नवीन शोध के अनुसार यह आठ हजार साल पुरानी मानी गई है, ठीक है। ये कार्बन डेटिंग चौदह के द्वारा इसकी खोज की गई थी। इसका पहले काल माना जाता था ढाई हजार ईस्वी पूर्व से सत्रह सौ पचास ईस्वी पूर्व तक।
इस यह सभ्यता 400-500 वर्षों तक विद्यमान रही तथा 22 ईस्वी से 2000 ईस्वी के मध्य यह अपनी परिपक्व अवस्था में थी। लेकिन ये बताया जाता है कि पुरानी शोध के अनुसार कि 400 से 500 साल रही थी, लेकिन नई शोध के अनुसार बताया जाता है कि आठ आठ हज़ार साल पुरानी थी। तो ये अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये काफ़ी सालों तक रही है, ना 400-500 साल नहीं, कई हज़ारों साल रही है, जिसकी खोज अभी भी जारी है। सिंधु घाटी सभ्यता के निर्माताओं के निर्धारण का महत्वपूर्ण स्रोत उत्खनन से प्राप्त मानव कंकाल है। सबसे अधिक कंकाल मोहनजोदड़ो में प्राप्त हुए हैं और मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला भी बोला जाता है। सबसे ज्यादा कहाँ प्राप्त हुए हैं? सबसे ज्यादा मोहनजोदड़ो में, ठीक है। मानव कंकाल सबसे ज्यादा मोहनजोदड़ो में, और इस कारण मोहनजोदड़ो को क्या बोला जाता है? इस कारण मोहनजोदड़ो को बोला जाता है भाई मृतकों का टीला, ठीक है। क्या बोला जाता है मोहनजोदड़ो को? मृतकों का टीला बोला जाता है, ठीक है, मृतकों का टीला बोला जाता है। इनके परीक्षण से यह निर्धारित हुआ कि सिंधु सभ्यता में चार प्रजातियां निवास करती थी, ठीक है। भूमध्य सागरीय, प्रोटो ऑस्ट्रेलियाड, अल्पाइन और मैंगलोइड, चार तरह की प्रजातियां वहां पे निवास करती थी। और सबसे ज्यादा जो निवास करने वाली प्रजाति थी वो भूमध्य सागरीय प्रजाति थी, ठीक है। तो सबसे ज्यादा कौन सी प्रजाति निवास करती थी? भूमध्य सागरीय। कौन कौन सी चार थी? भूमध्य सागरीय, प्रोटो ऑस्ट्रेलियाड, अल्पाइन और मैंगोलॉइड, ठीक है। ये चार जातियां वहां पे निवास करती थी, प्रजातियां निवास करती थी। अब चलते हैं सिंधु घाटी सभ्यता की नगर योजना। सिंधु घाटी सभ्यता थी, आप लगा सकते हो पता कि आज यानी कि जब कुछ साल पहले तक कोई गांव में रहता है, देखते हैं गांव का अच्छा विकास नहीं है। अब भी कई बार ऐसी न्यूज़ में देखते हो कि सड़कें कच्ची हैं, ठीक है। तो आप अंदाज़ा लगाओगे कि आज से हज़ारों साल पहले तो कुछ नहीं था, लोग घास फूस के मकानों में रहते थे, पर ऐसा नहीं था। सिंधु घाटी सभ्यता इसका अपोजिट था, बिल्कुल लेटेस्ट था, ठीक है, बिल्कुल लेटेस्ट शहर था। कैसे उस टाइम का तो लेटेस्ट ऐसे मान सकते हो क्योंकि जो गलियां थी, ठीक है, जो सड़कें थी वो सारी की सारी पक्की थी, और वो सारी की सारी पक्की थी वो अच्छी बात है, लेकिन वो एक दूसरे को 90 डिग्री पे काटती थी, ठीक है। चंडीगढ़ शहर घूमे हो, यानी कि इतना अच्छे से डिजाइन किया गया था कि उस टाइम की जो ना सड़कें थी वो बिल्कुल चौड़ी खुली थी और पक्की सड़कें थी, एक दूसरे को 90 डिग्री पर काटती थी। मकानों से पानी की जो निकासी होती है, जैसे कि आप <clears throat> वो अ, क्या बोलते हैं उसको, बाथरूम, ठीक है, तो उनका जो पानी निकलने का होता था ना, वो भी नालियों से ढकी होती थी, ठीक है, वहाँ भी ढकी होती थी नालियाँ, पक्की <clears throat> ईंटों से बनी होती थी। सिंधु घाटी सभ्यता नगरीय सभ्यता थी, ऐसा नहीं बोल सकते थे कि आप ग्रामीण सभ्यता थी, बिल्कुल नहीं, नगरीय सभ्यता थी, जिसका ज्ञान इसके पुरातत्वविद अवशेषों और अनुसंधानों से होता है। इसकी सबसे बड़ी विशेषता यह थी कि ये पर्यावरण के अनुकूल इसका अद्भुत नगर नियोजन और जल निकास प्रणाली थी। तो ये एक नगरीय नियोजना थी। एग्जाम में, छोटे एग्जाम में तो ये पूछ लेता है कि सिंधु घाटी सभ्यता की प्रणाली कैसी थी, ये कैसी थी, नगर योजना थी, ठीक है। और यहाँ देखो उस टाइम पर भी पर्यावरण के, ठीक है, उस टाइम पर भी पर्यावरण के अनुकूल।
आज लोग पर्यावरण पे ध्यान नहीं देते, उस टाइम पर भी आज से हजारों साल पहले, आज से आठ हजार साल पहले भी लोग पर्यावरण पे ध्यान देते थे, ठीक है। और अद्भुत नियोजन तथा जल निकासी की प्रणाली थी, यानी कि जो भी पानी की निकलने की व्यवस्था थी वो अच्छे से बनाई हुई थी। ऐसे नहीं कि सड़कों पे पानी फैला हुआ है, गंदगी फैल हुई है, ऐसा नहीं था, बिल्कुल साफ सुथरा शहर था। सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, यानी कि एक सड़क इधर से आ रही है तो दूसरी इधर से आ रही है, 90 डिग्री पे काटती थी। लगभग सभी नगर दो भागों में विभक्त थे, ठीक है, दो भागों में, एक में थोड़े रईस आदमी और एक सामान्य जनगणना, अ, सामान्य जन रहते थे, तो दो भागों में विभक्त थे। प्रथम भाग में ऊंचे दुर्ग थे, ठीक है, ऊंचे दुर्ग थे जिसमें शासक वर्ग का निवास होता था, जो वहां का राजा था उसका निवास होता था, ठीक है, तो शासक वर्ग का निवास होता था। दूसरे भाग में नगर आवास क्षेत्र थे तो अपेक्षाकृत बड़े थे। अब ये आकार में छोटे थे, लेकिन क्या है, क्योंकि इसमें शासक वर्ग लेते रहते थे, कुछ ही कैंडिडेट थे। और जो नी-, दूसरा था नगर, वहां पे, अ, ये बड़ा था, लेकिन इसमें आम जनता, आम नागरिक, व्यापारी, शिल्पकार, कारीगर, श्रमिक सब रहते थे। उस टाइम पे भी व्यापारी का मतलब उस टाइम पर भी बिजनेसमैन हुआ करते थे। आज अंबानी अडानी जो भी चलते हैं ना आपके, उस टाइम पर भी अंबानी अडानी हुआ करते थे। मान सकते हो, देखो लिखा हम पढ़ रहे हैं और एनसीईआरटी भी बोलती है तो हमें मानना पड़ेगा। तो उस टाइम पर भी ऐसा चलता था, बिजनेस चलता था। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। सड़कों के किनारे की नालियां ऊपर से ढकी होती थी, यानी कि मच्छर न फैलें इसलिए नालियां ढकी थी, ठीक है, नालियां ढकी थी। घरों का गंदा पानी उन्हीं नालियों से होता हुआ नगर के मुख्य नाली में जाता था। जैसे कि आज भी देखते हैं ना, घरों से छोटी-छोटी नालियां निकल के एक बड़े शिविर में चल जाती हैं। उस टाइम पर भी ये व्यवस्था थी। कितना अच्छा शहर था उस टाइम पे, ठीक है। सड़कों के किनारे नालियां ऊपर से ढकी होती थी, घरों का गंदा पानी एक बड़े शिविर में चला जाता था, मुख्य नाली में जा गिरता था। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और कालीबंगा की नगर योजना लगभग एक समान थी। ये तीन शहर हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और कालीबंगा, इनकी नगर योजना थी वो क्या थी, एक समान थी। कालीबंगा व रंगपुर को छोड़कर सभी में पकी हुई ईंटों का प्रयोग हुआ है। यानी कि अब ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि कौन सी दो जगह पर पकी हुई ईंटों का प्रयोग नहीं हुआ। कालीबंगा और रंगपुर को छोड़ के सभी जगह पक्की ईंटों का प्रयोग हुआ। कालीबंगा और रंगपुर को छोड़ के, ठीक है, सभी जगह पक्की ईंटों का प्रयोग हुआ है। आमतौर पर प्रत्येक घर में एक आंगन, एक रसोई घर, एक स्नान घर होता था। अधिकांश घरों में कुओं के अवशेष भी मिले हैं। तो आपको कहीं घूमना नहीं है, पानी आपको अपने घर के अंदर ही मिल जाएगा, कुएं हैं, ठीक है। आजकल पानी की कितनी किल्लत चल रही है पता है ना, तो उस टाइम पे घर घर कुएं थे, अवशेष मिले हैं। बड़े बड़े भवन हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की विशेषता बतलाते हैं, यानी कि बड़े बड़े भवन अब उत्खनन में पाए गए हैं। इसका मतलब है उस समय भी, उस समय भी बड़े बड़े शासक या बड़े बड़े धनाढ्य लोग रहते थे, क्योंकि धनाढ्य लोग ही बड़े मकानों का निर्माण कर सकते हैं। आप ऐसा अंदाजा लगा सकते हैं, वहां की विशेषता का बतलाते हैं कौन, बड़े भवन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में पाए गए हैं। जो हड़प्पाकालीन नगरों के चारों ओर प्राचीर बनाकर किलेबंदी, ठीक है, एक दीवार बनाकर किलेबंदी की गई थी, जिसका उद्देश्य नगर को चोर, लुटेरों और पशु दस्युओं से बचाना था।
यहाँ से आप अंदाजा लगा सकते हो कि ये चोर लुटेरे जब भी चल रहे थे, आज भी हैं, ये परंपरा आगे भी चलेगी, ठीक है, ये रीत सदा चली आई, ठीक है। तो ये रीत उस समय पे भी थी, चोर लुटेरे, यानी कि आज के समय में भी जो है ना वो पहले भी थी, आज अपडेट हो गए थोड़े, ठीक है। आज टेक्नोलॉजी का ज़माना आ गया, आज चोर लुटेरे फ़ोन से हैक कर लेते हैं, आपका कुछ भी अकाउंट हैक कर लेते हैं, पैसे निकाल लेते हैं। चोर लुटेरे सिंधु घाटी सभ्यता में भी थे, उस टाइम पे अकाउंट हैक होने की व्यवस्था नहीं थी, ठीक है। तो वो और कुछ घर से चुरा ले जाते थे। तो वो क्या करते थे, जो चोरी से बचने के लिए वहाँ के सामान्य लोग क्या करते थे, <clears throat> किलेबंदी बनाकर उसका बचाव करते थे। मोहनजोदड़ो का विशाल स्नानागार, ठीक है, विशाल स्नानागार सिंधु सभ्यता का अद्भुत निर्माण है। विशाल स्नानागार, काफी बड़ा बाथरूम पाया गया था जिसमें पैड़ियां थी, यानी कि ये कुछ स्पेशल प्रोग्राम के लिए बनाया, बताया जा रहा है कि स्पेशल प्रोग्राम के लिए था। इसमें पानी की निकासी की व्यवस्था अलग से थी, यानी कि कोई स्पेशल धार्मिक अनुष्ठान के लिए इसका प्रयोग किया जाता था स्नानागार। ये सबसे बड़ी मुख्य विशेषता थी। लेकिन कई बार एग्जाम में पूछ लेता है कि सबसे बड़ी इमारत कौन सी पाई गई थी मोहनजोदड़ो में, विशाल स्नानागार, अनानागार, ऐसे एग्जाम में पूछने ऑप्शन दे देता है। तो स्नानागार सबसे बड़ी नहीं थी, अनानागार, ठीक है, यानी कि अनानागार जहाँ पे अन्न को रखा जाता था वो भवन, वो बिल्डिंग सबसे ज्यादा बड़ी थी। अनानागार सिंधु सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत थी, न कि स्नानागार, ठीक है। अनानागार स्टोर रूम जिसको बोल सकते हो आप, स्टोर रूम, ये सबसे बड़ी बिल्डिंग थी इसकी, मोहनजोदड़ो की, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। घरों के दरवाजे में खिड़कियां। सिंधु घाटी सभ्यता के घर के दरवाजे क्या मेन गली, जो मेन सड़कें थी, क्या वहां पे खुलते थे? चौड़ी सड़कें थी, नब्बे डिग्री पे काटती थी, साफ सुथरी गलियां थी, पक्की ईंटों से बनाई गई थी, नालियां ढकी हुई थी। क्या फिर भी उन्हीं गलियों पे, उन्हीं सड़कों पे दरवाजे खुलते थे? ऐसा नहीं था, ठीक है, ऐसा नहीं था। क्या होता था कि जो मकान बनाए जाते थे वो एक मेन सड़क थी ना, दूसरी साइड से अंदर एक पतली गली रखी जाती थी, सड़क रखी जाती थी, उस साइड से दरवाजे और खिड़कियां होती थी। घर के दरवाजे एवं खिड़कियां मुख्य सड़क पर न खुलकर गलियों में खुलती थी। लेकिन लोथल इसका अपवाद है, लोथल इसका अपवाद है। लोथल में ये मेन सड़कों पर, मुख्य सड़क पर खुलती थी, इसके दरवाजे में खिड़कियां मुख्य सड़कों पर खुलती थी। किसकी? लोथल की। सिंधु घाटी सभ्यता के जितने नगर हैं उनकी सड़कें, उनकी क्या थी ये दरवाजे खिड़कियां मुख्य सड़क पे नहीं थी। अपवाद कौन सा है? लोथल, ठीक है, लोथल। लोथल कहाँ पड़ता है? भोगवा नदी पर, ठीक है। लोथल कहाँ पड़ता है? भोगवा नदी पर। तो लोथल इसका अपवाद है, बाकी क्या था, सभी के सभी गलियों में खुलती थी, मेन सड़क पर नहीं, मुख्य सड़क पर नहीं खुलती थी। यद्यपि मकान बनाते, बनाने में कई प्रकार की ईंटों का प्रयोग होता था, जिसमें चार अनुपात दो एक अनुपात दो की, जिसमें लंबाई, चौड़ाई और मोटाई की ईंटों का प्रयोग सबसे ज्यादा प्रचलित था, ठीक है, और यही आज भी चल रहा है।
लगभग कुछ ऐसे ही आते हैं भाई, एक साइड से ज़्यादा लंबी, एक साइड से कुछ पिचकी सी होती हैं और एक साइड से और भी पतली होती हैं। शायद ये आज भी यही पैमाना होगा। सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख स्थल, अब जो है सिंधु घाटी सभ्यता के जो कुछ प्रमुख स्थल हैं, जैसे मोहनजोदड़ो है, हड़प्पा है, बनवाली है, ठीक है, रोपड़ है, तो ये जितने भी स्थल हैं इनके बारे में देखते हैं कि स्थल कहाँ कहाँ पड़ते हैं, किस किस नदी पर पड़ते हैं, इनमें उत्खनन के दौरान क्या क्या मुख्य वस्तुएं पाई गई हैं, एग्जाम में हमसे इनमें से क्या क्या पूछने की संभावनाएं बनी रहती हैं। तो सभी के सभी मुख्य स्थल हम पढ़ते हैं और आप राइट डाउन कर सकते हैं। राइट डाउन करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं वैसे तो, क्योंकि ये पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं ऐप Shikshayug 2.0 से। तो चलते हैं हम अपने इस पॉइंट की तरफ। हड़प्पा, सिंधु घाटी सबसे पहला पॉइंट आता है हड़प्पा। तो सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे पहला खोजा गया स्थान कौन सा था? हड़प्पा, ठीक है। हड़प्पा खोजा गया था 1921 में दयाराम साहनी द्वारा हड़प्पा, ठीक है, हड़प्पा खोजा गया था, इसलिए पहले स्थान हड़प्पा के कारण इसको हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। अब इसके बारे में हम पढ़ते हैं, पॉइंट टू पॉइंट देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या खास बातें हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेषों की खोज सर्वप्रथम 1921 में हड़प्पा में की गई, इस कारण इसको हड़प्पा सभ्यता भी बोला जाता है, ठीक है। हड़प्पा वर्तमान में रावी नदी पर है। हड़प्पा किस नदी पर है? रावी नदी के बाएं तट पर है। पाकिस्तान पंजाब के, जो पाकिस्तान के पंजाब, पंजाब भारत विभाजन के बाद पंजाब के दो हिस्से हो गए थे, एक पाकिस्तान में चला गया था पंजाब का हिस्सा, एक भारत में रह गया था। पांच नदियों से सिंचित क्षेत्र था, इसलिए इसको पंजाब, पंजाब बोलते हैं, ठीक है। पांच नदियों से सिंचित क्षेत्र के कारण इसको, इस क्षेत्र को पंजाब बोले जा, बोला जाता था, जो आधा, आधे से भी ज्यादा कहाँ चला गया? पाकिस्तान में चला गया, और कहाँ कुछ बचा हुआ भारत में है, ठीक है। और ये स्थान आज कहाँ पे पड़ता है? ये, ये पड़ता है मोंटगोमरी, ठीक है, मोंटगोमरी जिले में स्थित है, पाकिस्तान के पंजाब में मोंटगोमरी जिले में कौन सा? हड़प्पा, ठीक है। और किस नदी पर? रावी नदी पर पड़ता है। और पाकिस्तान में किस जिले में पड़ता है? मोंटगोमरी, मोंटगोमरी में। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, स्टुअर्ट पिगट, स्टुअर्ट पिगट ने इसे अर्ध औद्योगिक नगर का है, यानी कि आधा औद्योगिक नगर का है, पूर्ण रूप से औद्योगिक नगर नहीं, अर्ध औद्योगिक नगर का है। यहाँ के निवासियों का एक भाग व्यापार, ठीक है, कुछ लोग व्यापार करते थे, बिजनेस करते थे, कुछ लोग व्यापार यानी कि बिजनेस करते थे, कुछ लोग तकनीकी उत्पाद करते थे, यानी कि सारे इंजीनियर टेक्नीशियन थे, ठीक है, कुछ हो सकता आईटीआई वाले भी हों। धर्म के कार्यों में भी संलग्न थे, ठीक है, धर्म के कार्यों में भी संलग्न थे, उस टाइम पर भी, उस समय पर भी धर्म के कार्यों में ये कुछ लोग जुड़े हुए थे। उस टाइम पर भी मूर्ति पूजा थे, पर मंदिरों का निर्माण था, ठीक है। उस टाइम पर भी जादू टोने वगैरह हुआ करते थे। आगे चल के इफेक्ट्स भी हमने लिखे हुए हैं, वो भी आप समझ जाना। हड़प्पा व मोहनजोदड़ो को एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है भैया, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को किन दो किन दो स्थलों को जुड़वा राजधानी के नाम से जाना जाता है? हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। सबसे पहले कौन सा खोजा गया था? हड़प्पा। फिर कौन सा खोजा गया था? मोहनजोदड़ो। हड़प्पा कहाँ पे है? रावी नदी पर। मोहनजोदड़ो कौन सा है? सिंधु नदी पर। ठीक है, सबसे ज्यादा स्थल ना सॉरी सबसे ज्यादा जो वस्तुएं मिली हैं वो कहाँ मिली है? मोहनजोदड़ो में मिली है। ठीक है, मोहनजोदड़ो में मिली। नगर की रक्षा के लिए पश्चिमी ओर एक दुर्ग का निर्माण किया जाता था। पश्चिम की ओर के लिए एक दुर्ग का निर्माण किया जाता था। यह दुर्ग उत्तर से दक्षिण की ओर 415 मीटर लंबा और पूर्व से पश्चिम की ओर 145 मीटर चौड़ा था। जिस टीले पर यह दुर्ग बना है उसे व्हीलर ने माउंट ए बी, ठीक है, माउंट ए बी नाम दिया है। एक स्पेशल दुर्ग बनाया गया था, ठीक है, इसको माउंट ए बी नाम दिया किसने? व्हीलर ने। तो ये साइज वगैरह का तो कोई एग्जाम में नहीं पूछता है, साइज वगैरह नहीं पूछता है, ठीक है, साइज वगैरह का कोई मैटर नहीं है, नहीं पूछता एग्जाम में ये साइज वगैरह चार सौ पंद्रह एक सौ पचानवे, ठीक है, इन पे आप फोकस नहीं करें। अगला पॉइंट बनता है, यहाँ एक मूर्ति निकली है, एक मूर्ति निकली है जिसमें स्त्री के गर्भ से एक मूर्ति निकली जिसके स्त्री के स्त्री के गर्भ से एक पौधा निकलता हुआ दिखाई दिया है, ठीक है, एक पौधा निकलता हुआ दिखाई दिया है जिसका मतलब है उर्वरा की देवी है, उर्वरा की देवी माना गया है, ठीक है। ये कहाँ से मिली है मूर्ति? मोहनजोदड़ो से, ठीक है, मोहनजोदड़ो से नर्तकी की मूर्ति मिली है, ठीक है। मोहनजोदड़ो से क्या मिला है? और भी होगा ना, क्या क्या मिला यहाँ पे? हाँ, यहाँ से कांस्य की बैलगाड़ी, शंख का बैल, मछुआरे का चित्र भी मिला है। यहाँ से कब्रिस्तान मिली है जिसका नाम है R thirty seven. R thirty seven कब्र कब्रिस्तान कहाँ मिला है? मोहनजोदड़ो में। समाधान पेटिका मिली है, स्वास्तिक, जैसे कि ये होता ना स्वास्तिक इस प्रकार का, स्वास्तिक किस प्रकार का होता भाई? ऐसे ही होता होगा ना स्वास्तिक। स्वास्तिक एवं चक्कर के साक्ष्य भी मिले हैं। यहाँ गेहूं और जौ के दाने भी मिले हैं, गेहूं और जौ के दाने भी यहाँ मिले हैं। कहाँ पे? मोहनजोदड़ो में। सॉरी, क्या पे? हाँ, हड़प्पा में। मैं वो कहाँ बता गया था? नर्तकी की मूर्ति मोहनजोदड़ो में मिली थी भैया, हम हड़प्पा पढ़ रहे थे, सॉरी मैं गलत बोल गया था, लेकिन मैं बोला तो मोहनजोदड़ो ही था शायद, है ना। तो स्त्री के गर्भ से निकलता हुआ पौधा कहाँ से मिला था? हड़प्पा से। और नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिली थी? मोहनजोदड़ो से, ठीक है। अब आते हैं मोहनजोदड़ो पर, मोहनजोदड़ो के पॉइंट पे आते हैं। इसका सिंधी भाषा में अर्थ होता है मृतकों का टीला, ठीक है, मृतकों का टीला, मृतकों का टीला। किस सिंधु घाटी सभ्यता स्थल को मृतकों का टीला बोला जाता है? मोहनजोदड़ो को, ठीक है। सिक्स्थ क्लास से आ रहा है ये एग्जाम में पे क्वेश्चन ये। यह सिंध पाकिस्तान के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर है। कौन? मोहनजोदड़ो, ठीक है। मोहनजोदड़ो कहाँ पड़ता है? पाकिस्तान के लरकाना जिले में सिंधु नदी पर, ठीक है, सिंधु नदी पर। सर्वप्रथम इसकी खोज राखल दास बनर्जी ने 1922 में की थी, 1921 में हड़प्पा की की थी, 22 में मोहनजोदड़ो की की थी। मोहनजोदड़ो की शासन व्यवस्था राजतंत्रात्मक न होकर जनतंत्रात्मक थी, ठीक है, जनता ही सब है, जनतंत्रात्मक थी, राजतंत्रात्मक न होकर जनतंत्रात्मक थी।
विशाल स्नानागार, मैंने बताया था एक विशाल बाथरूम मिला था, स्नानागार मिला था। मोहनजोदड़ो का सर्वाधिक महत्वपूर्ण सार्वजनिक स्थल है। इसके केंद्रीय खुले प्रांगण के बीच एक जलकुंड या फिर जलाशय मिला था, ठीक है, जलकुंड या जलाशय मिला था। और ये किसी स्पेशल धार्मिक, ठीक है, अनुष्ठान के लिए इसका प्रयोग किया जाता था। धार्मिक अनुष्ठान के लिए इस जलाशय, इस विशाल स्नानागार का प्रयोग किया जाता था। अब क्या था मोहनजोदड़ो में, तांबे तथा टिन को मिलाकर हड़प्पावासी, यानी कि मोहनजोदड़ो के जो लोग थे, यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे, कांस्य का निर्माण करते थे। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ एक बात पहले भी आई थी कि सिंधु घाटी सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता थी। कहाँ लिखा था, ये था सिंधु घाटी सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता थी, ठीक है। क्यों कांस्य युगीन सभ्यता थी, ठीक है, आप समझ गए होंगे कि यहाँ के जो लोग थे ना, यहाँ के जो लोग तांबे और टिन को मिलाकर कांस्य का प्रयोग करते थे, और कांस्य का प्रयोग करते थे किसे, टिन और तांबे को मिलाकर, इसलिए इसको कांस्य युगीन सभ्यता भी बोला गया है, ठीक है। मोहनजोदड़ो से कांस्य की एक नर्तकी मिली है, नर्तकी नाचने वाली, ठीक है। अब ये एक अंदाजा लगा सकते हो कि नर्तकी कैसे है, क्योंकि उसका जो खड़े होने का जो स्टाइल है उस उसमें क्या है वो मूर्ति में, तो ऐसा लगता है कि वो नाच रही है, तो इसीलिए उसको नर्तकी बोला गया है। तो द्रवी मोम विधि से, ठीक है, किस विधि से बनाई गई है, द्रवी मोम विधि। द्रवी मोम विधि क्या होता है भाई, द्रवी मोम विधि जिसको इंग्लिश में बोलते हैं लॉस्ट वैक्स मेथड, ठीक है। द्रवी मोम विधि में क्या होता है कि एक मोम का पुतला बनाया जाता है, मोम की कोई भी आकृति या कोई भी पुतला या क्या बोलते हैं इसको, मूर्ति बनाया जाता है। किसी बर्तन में क्या करते हैं, उस मोम की मूर्ति को रखकर साइड में क्या कर देते हैं, एक मिट्टी, ठीक है, मिट्टी से उसको भर देते हैं, मिट्टी से उसको भर देते हैं। अब उसको क्या करते हैं कि आग में पकाते हैं, आग में उसमें पकाते हैं। अब वो मिट्टी है वो तो पक जाएगी और जो मोम है वो गर्म होकर बाहर निकल जाएगा, वो पिघल के सारा बाहर आ जाएगा। अब उस जगह क्या है कि जहाँ वो मूर्ति थी, मोम की बनी हुई मूर्ति थी, वो क्या हो जाएगी, वो जगह खाली हो जाएगी, बाकी वो मिट्टी पक जाएगी। अब वहाँ जो जगह खाली है ना, उसमें वो कांसा वगैरह डाल देते थे गर्म करके, यानी कि उसको तरल व्यवस्था में लेके उसमें डाल देते थे। और जैसे जैसे वो ठंडा होता था तो जहाँ ये मोम निकला है वहीं पे वो कांसा स्थापित हो जाता था। अब जैसी मोम की मूर्ति बनाई थी वैसे भी कांसे की मूर्ति बन जाती थी। इसको क्या बोलते थे, मोम द्रवित विधि, इसको बोलते थे मोम द्रवित विधि। यहाँ से एक दाढ़ी वाले पुजारी की मूर्ति मिली है, ठीक है, एक पुजारी की मूर्ति मिली है जो कि बड़ी बड़ी दाढ़ी रखे हुए हैं, और एक श्रृंगी पशुओं की मुद्राएं भी मिली है। आपने मोहनजोदाड़ो फिल्म देखी होगी ना, उसमें एक सिंग वाला, ठीक है, एक सिंग वाला एक पशु है, तो वो मुद्रा भी मिली हुई है। कहाँ से मिली है, मोहनजोदड़ो से। मोहनजोदड़ो मूवी अगर आपने देखी है तो आपने अंदाजा लगा लिया होगा उसकी आकृति कैसी थी।
नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं हम फिर। मोहनजोदड़ो से मातृ देवी की मूर्ति, इसकी मातृ देवी की मूर्ति मिली है। मुद्रा पर अंकित पशुपतिनाथ की मूर्ति, ठीक है, पशुपतिनाथ की मूर्ति, सूती वस्त्र, हाथी का कपालखंड, गीली मिट्टी के दिए का साक्ष्य, गले हुए तांबे के ढेर, ठीक है, तांबे को गलाया जाता है गर्म करके, उसके ढेर भी मिले हैं। सीपी की बनी हुई पटरी, कुंभकारों के छह भट्टे, जैसे कुंभकार है ना, कुम्हार, ठीक है, कुंभकार जैसे कि मिट्टी के बर्तन बनाते हैं, उसके भी अवशेष मिले हैं। मिट्टी का तराजू भी मिला है, मिट्टी का तराजू भी मिला है जिससे हम तोलते हैं। आजकल तो वो अलग से टाइप के तराजू आ गए, उसके ऊपर वेट रखो वो बता देता है, लेकिन उस टाइम पे क्या थे, इस प्रकार के तराजू होते थे, उसमें एक साइड में बाट रखा जाता था, एक साइड में वस्तु रखी जाती थी। और जो बाट होते थे ना वो सोलह के पैमाने में होते, आठ सोलह बत्तीस चौसठ इस ऐसे बाट होते थे, ठीक है। इस टाइम के आठ सोलह सोलह बत्तीस चौसठ ऐसे एक सौ अट्ठाईस, पता नहीं एक सौ अट्ठाईस का तो बाकी आठ सोलह बत्तीस चौसठ इस प्रकार के बाट हुआ करते थे। और बाटों का जो प्रयोग था वो प्रयोग ऐसे बाटों का प्रयोग किया जाता था। और इस सीरीज में आजकल मेमोरी कार्ड आते हैं सोलह जी बी बत्तीस जी बी ऐसे करके, ठीक है, इसके साक्ष्य मिले हैं। फिर है चहुंदड़ो। चहुंदड़ो ये सिंध प्रांत पाकिस्तान में स्थित है। चहुंदड़ो का है सिंध प्रांत पाकिस्तान में स्थित है। इसकी सर्वप्रथम खोज 1934 में की गई। इसकी खोज कब की गई थी? 1934 में। तीसरा स्थान का है, हमने हड़प्पा पढ़ा, मोहनजोदड़ो पढ़ा, तीसरा कौन सा? चहुंदड़ो। ये कहाँ पड़ता है? पाकिस्तान में पड़ता है। सर्वप्रथम खोज की थी 1934 में। किसने की थी? मजूमदार ने खोज की थी। और 1935 में इसका उत्खनन किया। खोज किसने की थी? मजूमदार ने। उत्खनन किसका? अर्नेस्ट मैके द्वारा किया गया था 1935 में। एक साल बाद इसका उत्खनन किया गया था। चहुंजोदड़ो एक एकमात्र पुरास्थल स्थल है जहां से वक्राकार ईंटें मिली हैं। किस स्थल पर? सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल पर वक्राकार ईंटें मिली हैं? ठीक है, चहुंजोदड़ो से मिली हैं। ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए, ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के अवशेष यानी कि कुत्ते के पंजों के निशान मिले हैं। कहीं से? चहुंदड़ो से। चहुंदड़ो में किसी दुर्ग का अस्तित्व नहीं मिला है, ठीक है, एक चहुंदड़ो में कोई भी दुर्ग का अस्तित्व नहीं मिला है। सामान्य जनता थी, कोई बड़ा शासक नहीं था, ऐसा अंदाजा लगा सकते हैं। यहाँ से लिपस्टिक, काजल, कंघा आदि भी मिले हैं, यानी कि सौंदर्य प्रसाधन के समान पहले भी थे, ये परंपराएं पहले भी चल रही थी। लिपस्टिक, काजल, कंघा पहले भी था, ठीक है। यह एक औद्योगिक केंद्र था। यह क्या था? एक औद्योगिक केंद्र था। औद्योगिक केंद्र क्यों क्यों था? क्योंकि यहाँ ना कुछ ना कुछ खास बनाया जाता है। यहाँ पे मणिकारी, मुहर बनाने का काम, हार माप के बटखरे बनाने का काम होता था, ठीक है। मार्शल और मैके ने यहाँ मन का बनाने का कारखाना खोजा। मन का बनाने का कारखाना कहाँ खोजा है भाई? चहुंदड़ों में। चहुंदड़ों में क्या मिला है? मन का बनाने का कारखाना मिला है, ठीक है। कोई दुर्ग का अवशेष नहीं मिला है। एक ईंट पर निशान मिले हैं जिस पर कुत्ते, बिल्ली का पीछा करता हो कुत्ते के निशान है, पंजे के निशान है। वक्राकार ईंटें मिली हैं, ठीक है। लिपस्टिक, काजल, कंघे आदि मिली हैं। यहाँ तीन घड़ियाल और मछली के अंकन वाली मुद्रा बनी है। एक मुद्रा मिली है जिस पर तीन घड़ियाल और मछली को छापा गया है, यानी कि उस पर बनाया गया है।
ठीक है, इससे अगले पॉइंट पे चलते हैं। फिर आता है अपना लोथल, जो कि भोगवा नदी गुजरात में पड़ता है। ठीक है, लोथल भोगवा नदी गुजरात। यह गुजरात के अहमदाबाद जिले में भोगवा नदी के तट पर है। इसकी खोज सर्वप्रथम एस आर राव ने 1955 में की थी। ठीक है, कुछ चीजें तो भारत आजाद होने से पहले ही खोज पे लगे हुए थे और कुछ भारत आजादी के बाद हुई है। यह स्थल एक प्रमुख बंदरगाह था। तो प्रमुख बंदरगाह सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह कौन सा स्थल था? लोथल। ठीक है, क्योंकि ये नीचे चल जाता अपना समुद्र क्षेत्र आ जाता, वहां से सामान ले जाने में लाने में दुविधा नहीं होती थी और ये एक नदी के क्षेत्र पे था, नदी के पॉइंट पे था। तो पश्चिम एशिया से व्यापार का प्रमुख स्थल था। ठीक है, अब एक बात बताओ, कोई भी क्षेत्र है, मान लेते हैं ये लैंड है और ये महासागर है, ठीक है, तो इस पॉइंट पे जो क्षेत्र पड़ेगा वो वहां से कश्ती यानी कि नाव से सामान लाना उचित है या फिर बीच में? आप कहोगे सर इस पॉइंट पे ये अगर ये महासागर है तो इस पॉइंट तक तो हम ले आएंगे, इस पॉइंट पे लेके आना हमें मुश्किल होता है। तो यानी कि जो नदी पे पड़ता है या फिर वो महासागर के जितना नज़दीक पड़ता है वो पॉइंट क्या होता है, ज़्यादा ही स्टेबल होता है <clears throat> व्यापार के लिए। ठीक है, तो बंदरगाह थी यहाँ पे। लोथल में नगर को दो भागों में न बांटकर एक ही, यहाँ लोथल में जैसे कि कई जगह हमने पढ़ा है कि दो भागों में बांटा हुआ था, ठीक है, दो भागों में बांटा हुआ था। इसमें एक क्या था, शासक वर्ग का, शासक वर्ग रहता था, एक में सामान्य जनता रहती थी। लेकिन यहाँ पे दो भागों में नहीं था, ये सिर्फ एक ही भाग में था और एक ही भाग को किलेबंदी किया गया था। ठीक है, पूरे नगर को दुर्गीकृत करके किलेबंदी किया गया था। धान अथवा चावल और बाजरे के साक्ष्य मिले हैं। ठीक है, चावल के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? लोथल। लोथल से क्या मिले हैं? चावल के साक्ष्य। और ये बार बार रिपीट करना भाई, चावल के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? लोथल से। लोथल कहाँ? भोगवा नदी पर। भोगवा कहाँ? गुजरात में। गुजरात कहाँ है? इंडिया में। ठीक है, फारस की मुहरें मिली हैं भाई, यहाँ पे फारस की मुहरें, तीन युगल समाधियां मिली हैं, धान की भूसी मिली है, ठीक है, उसके अवशेष, मन का उद्योग के साक्ष्य मिले, तांबे का कुत्ता मिला है, तांबे का कुत्ता मिला है कहाँ से? लोथल से। ठीक है, दिशा मापक यंत्र, ठीक है, दिशा मापक यंत्र आजकल तो फोन में रखते हैं हम ऐसे कि किस साइड में जाना, किस डायरेक्शन में जाना है, उसमें हम चेक कर लेते हैं, लेकिन पहले ये फोन वगैरह नहीं थे। दिशा मापक यंत्र हम मतलब हम क्या उस टाइम के लोग बना के चलते थे अपना कुछ, और उस समय दिशा मापक यंत्र भी हुआ करते थे कि हम जिस दिशा में जा रहे हैं वो किस दिशा में पड़ती है। ठीक है, दिशा मापक यंत्र का अवशेष मतलब यंत्र मिला है कहाँ से? लोथल से। ठीक है, और नेक्स्ट पे चलता है राखी गढ़ी। अब आ जाओ राखी गढ़ी हरियाणा। ठीक है, राखी गढ़ी हरियाणा में आ जाओ। राखी गढ़ी कहाँ पड़ता है? हरियाणा में। हरियाणा के हिसार जिले में स्थित प्रमुख पुरातात्विक स्थल है। अभी तक हम ये पढ़ रहे हैं कि कौन से कौन से खोज हुई।
स्थलों की खोज के बाद कौन से कौन से अवशेष मिले हैं। फिर हम पढ़ेंगे सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के धार्मिक जीवन कैसी थी, राजनीतिक जीवन कैसी थी, सामाजिक जीवन कैसा था, और जो भी है ना सब कुछ यहाँ पे पढ़ेंगे। और एक बार पढ़ने के बाद, ठीक है, इसको बार बार रिपीट करना, कोई ऐसा पॉइंट नहीं है बचेगा जो आप दोबारा किसी बुक से उठाना पड़े। एनसीईआरटी प्लस स्टैंडर्ड बुक उठाए गए हैं, आप कोई भी एक बुक उठाओगे ना तो इतने डेटा नहीं मिलेंगे, क्योंकि हमने क्या करा सभी को इकट्ठा करके एक में ही मतलब कंपाइलेशन कर रखा है। हरियाणा के हिसार जिले में स्थित प्रमुख पुरातात्विक स्थल है। यहाँ अनानागा और रक्षा प्राचीर के साक्ष्य मिले हैं। 2012 में ग्लोबल हेरिटेज फंड ने इसे एशिया के 10 ऐसे विरासत स्थलों में शामिल किया जिनके नष्ट होने का खतरा है। 2012 में क्या किया था, ग्लोबल हेरिटेज फंड ने इसको इस 10 विरासत स्थलों में इसको शामिल किया गया जिसके विनाश होने का खतरा है, ठीक है, या नष्ट होने का खतरा है। पुणे के दक्कन कॉलेज के प्रोफेसर बसंत शिंदे के द्वारा शोध में पाया गया कि हरियाणा के हिसार जिले में राखीगढ़ी गांव में विश्व की सबसे प्राचीन सभ्यता के साक्ष्य हैं, ठीक है। और हरियाणा सरकार ने भी इसको सबसे प्राचीन सभ्यता 2014 में घोषित किया था। हरियाणा सरकार ने राखीगढ़ी को सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा शहर होने का दावा 2014 में किया था, ठीक है, 2014 में किया था हरियाणा सरकार ने। उल्लेखनीय है कि यह सभ्यता ईसा पूर्व साढ़े सात हजार वर्ष पुरानी, ईसा पूर्व साढ़े सात हजार वर्ष पुरानी है। अब तक हुए शोध के आधार पर राखीगढ़ी की बसावट का कुल क्षेत्र सात किलोमीटर में विस्तृत होने की संभावना है। अभी भी इसके ऊपर खोज चली हुई है, रिसर्च चली हुई है, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट पे आता है राखीगढ़ी का विकास सरस्वती नदी पर, ठीक है। सरस्वती नदी अब विलुप्त हो चुकी है। सरस्वती नदी की सहायक नदी है जो कि दृष्टावती नदी है, ठीक है। और इसकी भी खोज हुई थी 2014 या 15 में एक बार सरस्वती नदी के कुछ अवशेष भी पाए गए थे, ठीक है। सरस्वती नदी के किनारे, सरस्वती नदी की सहायक नदी दृष्टावती नदी के किनारे बसा हुआ था। नदी के किनारे बसे राखीगढ़ी सभ्यता को निरंतर खुदाई में मिले सामान और कंकाल आदि से अनुमान लगाया जा रहा है कि यह सभ्यता हड़प्पा काल से भी प्राचीन है। यहाँ जो अवशेष मिल रहे हैं उनसे अनुमान लगाया जाता है कि ये जो सभ्यता है ये हड़प्पा सभ्यता से भी पुरानी है। ये ये जो क्षेत्र है हड़प्पा सभ्यता से पुराना क्षेत्र है। पुरातत्व विशेषज्ञ के अनुसार सरस्वती नदी के प्रभाव के कारण ही हिसार जिले में तीन स्थलों पर सभ्यताओं का पता चला, जैसे राखीगढ़ी, बनावली और एक है कुनाल, ठीक है, एक है कुनाल। ये तीन क्षेत्रों का पता चला है हरियाणा के, ठीक है। और भी छोटे छोटे क्षेत्र हैं हरियाणा में, और भी हैं, जैसे कि भिवानी है, बहुत से हैं। बाकी एग्जाम में जो आपके पॉइंट बनते हैं वो जरूरी होते हैं, तो मुख्य हैं वही देखने हैं। अब आ जाओ कालीबंगा। कालीबंगा पड़ता है राजस्थान में, ठीक है। कालीबंगा पड़ता, काली कालीबंगा पड़ता है राजस्थान में, ठीक है, घग्गर नदी पर।
और ये है राजस्थान में, और यहाँ जुते हुए खेत के निशान मिले हैं, ठीक है। और यहाँ पे और क्या क्या मिलती है, काले रंग की चूड़ियां, जिसका मतलब होता है कालीबंगा का मतलब होता है काले रंग की चूड़ियां, काली बंगा, बंगा बैंगन, ठीक है, बैंगनी चूड़ियां, क्या बोलते हैं भाई उनको, चूड़ियां। यह राजस्थान के गंगानगर जिले में घग्गर नदी के बाएं तट पर कालीबंगा ये पाया गया है, और जिसका मतलब होता है काले रंग की चूड़ियां, कालीबंगा का मतलब होता है काले रंग की चूड़ियां। इसकी खोज उन्नीस सौ इक्यावन में अमलानंद घोष द्वारा, देखो ये जो अमलानंद घोष हैं, ये जो खोजकर्ता के नाम इतने ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं होते, अगर किसी एग्जाम में आपको फंसाना ही होता है तो अलग बात है, अन्यथा ऐसे पॉइंट नहीं पूछते हैं, ठीक है। ये अमलानंद घोष द्वारा की गई थी और उन्नीस सौ इकसठ में बी बी लाल और बी के थापर के निर्देशन में इसकी व्यापक खुदाई हुई, यानी कि इसके दस साल बाद। यहाँ से जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। तो इंपॉर्टेंट तो आपका ये है, जुते हुए खेत के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, कालीबंगा से। कहाँ से मिले हैं, कालीबंगा से। यहाँ दवी फसली बुसाई बुआई के साक्ष्य मिले हैं, दवी फसली बुआई के साक्ष्य। इसका मतलब क्या समझते हो, इसका मतलब ये है कि आपने किसी ने खेती देखी है क्या, खेती करके, ठीक है, अगर जिसने देखी है तो अच्छी बात है, नहीं देखी है तो मैं बता देता हूँ। जैसे मैंने तो खेती करके देखी, जैसे हम बुआई करते हैं, आजकल तो ट्रैक्टर हो गए, ट्रैक्टर से ऐसे यानी कि बुआई होती है, यानी कि इस साइड के जो लाइनें होते हैं और उनमें बीज डाल दिया जाता है, और फिर कुछ इस प्रकार की भी लाइनें अगर डाल दी जाएं, ठीक है, मान लेते हैं कि इस साइड में तो आपने गेहूं की बुआई कर दी और इस साइड में आपने सरसम की बुआई कर दी, ठीक है, यानी कि दो फसलें एक साथ, एक ज़मीन में दो फसलें एक साथ बो दी। जब आपने इस साइड से बुआई स्टार्ट की तो आपने बो दिए गेहूं, और जब आप इस साइड से बुआई कर रहे हो तो आपने बो दी सरसों। इसको बोलते हैं दोवी फसली। और ये दोवी फसली के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, कालीबंगा राजस्थान, तो गंगानगर जिले में पड़ता, घंगर घग्गर नदी पर है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है काले रंग की चूड़ियां, ठीक है, काले रंग की चूड़ियां। यहाँ के भवनों का निर्माण कच्ची ईंटों का हुआ था, पक्की ईंटों का निर्माण नहीं था, कच्ची ईंटों का था। यहाँ के अलंकृत ईंटों के साक्ष्य मिलते हैं, यानी अलंकृत यानी कि कुछ मॉडिफाइड। कालीबंगा में शवों के अंत्येष्टि संस्कार हेतु तीन विधियां थी, ठीक है, यानी कि जब किसी व्यक्ति की डेथ हो जाती है, मृत्यु हो जाती है, मृत्यु के बाद उसका अंतिम संस्कार करते हैं, उसकी तीन विधियां थी। पूर्ण समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण, ठीक है, पूर्ण समाधिकरण, नंबर दो है आंशिक समाधिकरण, और नंबर तीन है दाह संस्कार, ठीक है। अब ये शरीर पूर्ण समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण और दाह संस्कार कैसे हैं, तो ये पॉइंट भी आपको लिखना नहीं, मैं आपको बिल्कुल समझा देता हूँ, क्योंकि जो आपके मन में डाउट आएगा वो सारे के सारे यहाँ पे मिलेंगे, आपका डाउट नहीं छूटेगा, कोई भी रहेगा ही नहीं। अब आ जाते हैं यहाँ पे दाह संस्कार, ठीक है, दाह संस्कार, पूर्ण आर्थिक समा समाधिकरण और आंशिक समाधिकरण, ठीक है। ये बात अलग है कि वहाँ उसमें कुछ आगे पीछे लिखे थे, ये तीनों के तीनों पॉइंट आपके यहाँ आ गए हैं, ठीक है, तीनों के तीनों पॉइंट आपके यहाँ आ गए हैं।
और इनका मतलब भी अब समझ लेते हैं, ठीक है। दाह संस्कार, इसमें शव को पूर्ण रूप से जलाने के बाद भस्मावशेष को मिट्टी के पात्र में दफना रखकर दफना दिया जाता था, ठीक है। क्या होता था कि व्यक्ति की मृत्यु हो जाती थी तो उसको पूर्ण रूप से जला दिया जाता था। क्या होता था, पूर्ण रूप से जलाने के बाद, जलाने के बाद उसके अवशेष कुछ बचते हैं, कुछ ही नहीं, राख वगैरह बचती है, ठीक है, और कुछ छोटे मोटे हड्डियों के छोटे मोटे टुकड़े बचते हैं जो कि हिंदू धर्म में आज भी होते हैं, तो यानी कि वहां से गंगा को विसर्जन के लिए ले जाते हैं। कुछ ये अवशेष जो बचते थे ना, उनको फिर मिट्टी में दफना दिया जाता था। ये थी दाह संस्कार की विधि, तो आज भी चलती है हिंदू धर्म में, ठीक है। पूर्ण समाधिकरण, पूर्ण समाधिकरण में क्या था, इसमें संपूर्ण शरीर को भूमि में दफनाया जाता था। मुस्लिम विधि से मिलती प्रथा है ये, यानी कि पूरे के पूरे शरीर को जलाया नहीं जाता था, मिट्टी को निकाल कर वहां गड्ढा बनाया जाता था, उसमें डेड बॉडी को रख दिया जाता था और मिट्टी से ढक दिया जाता था। इसको बोलते थे पूर्ण समाधिकरण। ये मुस्लिम धर्म से आज भी मिलता है, ठीक है। फिर तीसरा है आंशिक समाधिकरण। आंशिक समाधिकरण, इसमें क्या हुआ था कि इसमें पशु पक्षियों के खाने के लिए, खाने के बाद शेष भाग को भूमि में दबा दिया जाता था। यानी इसके दौरान क्या होता था कि जो भी मृत्यु के बाद जो मृत शरीर है, डेड बॉडी है, उसको बाहर कुछ ऐसे ऊंचे स्थान पर रख दिया जाता था या कहीं पे ऐसी जगह बाहर रख दिया जाता था जहाँ पे जानवर खास के जो भी उसका अस्थि पंजर बाद में बचता था वो कुछ भी काम करने फिर उसको दफना दिया जाता था, ठीक है। ये था आपका आंशिक समाधिकरण। फिर है कालीबंगा से अग्नि हवन कुंड के साक्ष्य मिले हैं। अग्नि हवन कुंड के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? कालीबंगा से। कालीबंगा किस नदी पे पड़ता है? घग्गर नदी पे। कहाँ पड़ता है? राजस्थान में, गंगानगर जिले में, ठीक है। यहाँ से भूकंप के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। भूकंप के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? भूकंप के प्राचीनतम साक्ष्य, ठीक है, भूकंप भूकंप के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? कालीबंगा से, ठीक है। भूकंप के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं आपके कालीबंगा से, भूकंप के प्राचीनतम साक्ष्य मिले हैं। अग्नि हवन कुंड के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। मिट्टी के लिंग और योनि के प्रतीक मिले हैं, मिट्टी के लिंग और योनि के प्रतीक भी मिले हैं। कहाँ से? कालीबंगा, राजस्थान, घग्गर नदी पर, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट, बनावली। इसको कई जगह बनावली लिखा जाता है, कई जगह बनवाली लिखा जाता है, कि जो कि राजस्थान, जो कि सॉरी हरियाणा में पड़ता है, ठीक है। हरियाणा के हिसार में, आजकल ये शायद ये फतेहाबाद में पड़ता है, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट अलग अलग होने से क्षेत्र का बंटवारा हो जाता है। तो हम पढ़ते हैं अब बनवाली, जो पहले हिसार, हरियाणा के हिसार में पड़ता था, अब ये हरियाणा के, ठीक है। अब पढ़ते हैं बनवाली या बनावली। हरियाणा के फतेहाबाद जिले में, पहले कहाँ था? हिसार में था, अभी फतेहाबाद यानी कि जिला अलग होने से क्षेत्र बढ़ जाते हैं। ये फतेहाबाद जिले में पड़ता है। इसकी खोज उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में RS बिष्ट ने की थी। RS बिष्ट ने इसकी खोज की थी। यह सरस्वती नदी के किनारे है। सरस्वती नदी आज के दिन विलुप्त हो चुकी है, सरस्वती नदी के किनारे स्थित है।
इस स्थल से कालीबंगा की तरह हड़प्पा पूर्व और हड़प्पा कालीन दोनों संस्कृतियां मिलती हैं। हड़प्पा पूर्व का मतलब हड़प्पा से पहले की संस्कृतियां भी मिलती हैं, हड़प्पा से पहले की संस्कृतियां भी मिलती हैं और हड़प्पा के दौरान की भी संस्कृतियां मिलती हैं। उससे पहले के भी अवशेष हैं और हड़प्पा के टाइम के भी समय के भी अवशेष हैं। कहाँ? ये आपका बनवाली, हिसार हरियाणा, ठीक है ना, सॉरी आजकल फतेहाबाद हरियाणा, ठीक है। यहाँ जल निकास का अभाव था, जल निकासी व्यवस्था का यहाँ अभाव है कि यहाँ कोई ऐसी प्रणाली नहीं थी जल निकासी का अच्छे से निकास किया जा सके। बनावली से अधिक मात्रा में जो मिले हैं, मिट्टी का हल जो खिलौना, मिट्टी का हल खिलौना मिला है, ऐसे नहीं है कि मिट्टी का इतना बड़ा हल नहीं है कि जिससे आप जुताई कर सको, ठीक है। एक खिलौना मिला है मिट्टी का हल बनाया हुआ, ठीक है, मिट्टी का, मिट्टी के हल का बनाया हुआ एक खिलौना मिला है। कहाँ से मिला है? बनवाली फतेहाबाद से। मकानों से अग्निवेदिकाएं, ठीक है, अग्निवेदिकाएं मिली, जहां से अग्निवेदिका, जहां से आप हवन पूजा वगैरह करते थे, वो कहाँ मिली है? बनवाली फतेहाबाद से, ठीक है, बनवाली फतेहाबाद हरियाणा से। नेक्स्ट अब आता धोलावीरा, ठीक है, धोलावीरा, धोलावीरा कहाँ पड़ता है? तो धोलावीरा पड़ता है गुजरात, कच्छ क्षेत्र में, ठीक है, कच्छ, कच्छ के रण में। कहाँ? गुजरात, भारत में, ठीक है। इसकी खोज उन्नीस सौ सड़सठ में जेपी जोशी ने की थी। यहाँ से प्राप्त होने वाले सिंधु लिपि के दस बड़े चिन्हों से निर्मित शिलालेख महत्वपूर्ण उपलब्धियां हैं। और धोलावीरा का शाब्दिक जो अर्थ होता है धोला कुआं। धोलावीरा का मतलब क्या होता है? धोला कुआं, ठीक है। धोला कुआं कहाँ पड़ता है बताना भाई, धोला कुआं कहाँ पड़ता है? दिल्ली में है क्या? धोलावीरा के निवासी जल संरक्षण की तकनीक से परिचित थे। धोलावीरा के जो लोग थे वो जल संरक्षण की तकनीक से, यानी कि उनको पता था कि जल का संरक्षण करना चाहिए, जल को स्टोर करना चाहिए, बर्बाद नहीं करना चाहिए। आजकल लोग बहुत, आजकल भी समझदार हैं और पहले भी थे, पर आजकल लोग कई बार तो खामे खाम मतलब बिना मतलब के भी खराब कर देते हैं। नगर तीन भागों में विभाजित था, दुर्गा भाग, मध्यम भाग और निचला भाग, ठीक है। ये दुर्ग यानी कि दुर्गाकार का, ये थोड़ा मध्यम आकार का और एक निचला भाग। धोलावीरा से हड़प्पा सभ्यता का एकमात्र स्टेडियम, वाह जी वाह, स्टेडियम कहाँ से, खेल का मैदान कहाँ से मिला है? खेल का मैदान कहाँ से मिला? खेल का मैदान धोलावीरा, ठीक है, धोलावीरा से। ये एग्जाम में पूछ रखा है कई बार, धोलावीरा से, ठीक है, कहाँ से मिला है? धोलावीरा से खेल का मैदान। आजकल जो खेल चलता है, पहले भी स्टेडियम हुआ करते थे, अंदाजा लगा सकते हो आप, कुछ नए नहीं हो, यहाँ पे हजारों पीढ़ियां आई हैं और गई हैं, आने वाले में भी आएंगी और जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पहले भी खेल का मैदान हुआ है। चलो फिर आता है रोपड़, इसका नया नाम रूपनगर है भाई, ये चंडीगढ़ के पास में पड़ता है, शायद ये पंजाब में पड़ता है, ठीक है। यह सतलज नदी के बाएं तट पर है। कहाँ पे पत-, पड़ता है? सतलज नदी, सतलज नदी, ठीक है। कई जगह सतलुज नदी बोला जाता है, कई जगह सतलज नदी है। तो स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात सर्वप्रथम उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद हुआ था और सबसे पहले भारत आज़ादी के बाद सबसे पहले रोपड़, जिसका बाद में नाप नाम रूपनगर कर दिया, इसकी खोज 1950 में हुई थी। ब्रजवासी लाल ने इसकी खोज की थी और उन्नीस सौ तिरपन पचपन के दौरान यज्ञदत्त शर्मा ने पुनः उत्खनन करवाया, इसको फिर से एक बार खुदवाया इस क्षेत्र को, और इसका आधुनिक नाम अब रूपनगर है। यहाँ एक ऐसा कब्रिस्तान मिला जिसमें मनुष्य के साथ पालतू कुत्ते के अवशेष मिले हैं। ठीक है, मनुष्य के साथ पालतू कुत्ते को भी दफनाया गया था, यानी कि हो सकता है वो कुत्ता उस इंसान का लाडला प्यारा कुत्ता होगा। ठीक है, और हो सकता है कि देखो भाई, हो सकता है, मैंने कहा हो सकता है कि हो सकता है उस व्यक्ति की डेथ हो गई हो और उसके साथ कुत्ता उसका इतना लाडला हो, वो भी उसके मतलब प्यार में अपने जीवन प्रा-, प्राण त्याग दिए हों, तो दोनों को साथ दफना दिया गया हो सकता है। मैंने कहा बस इसलिए क्योंकि यहाँ लिखा है मनुष्य के साथ पालतू कुत्ते को भी दफनाया गया, और ये भी हो सकता है बेचारा मनुष्य मर गया हो, उसके साथ जिंदा कुत्ते को भी दफना दिया। अभी ये कुछ वेरीफाई नहीं, मैं तो वैसे अपनी तरफ से बता रहा हूँ। ठीक है, फिर आता सुरकोटदा। सुरकोटदा से क्वेश्चन आता है, यहाँ पे ना घोड़े की अड्डी के अवशेष मिले, घोड़े के अवशेष मिले हैं सुरकोटदा। सुरकोटदा से क्वेश्चन ये बार बार पूछा जाता है। सुरकोटदा घोड़े के हड्डी के अवशेष कहाँ से मिले हैं? सुरकोटदा से। सुरकोटदा गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है। यहाँ से घोड़े की हड्डी, तराजू का पलड़ा, कलश में समाधान विधि के प्राप्त हुए। ठीक है, हड्डे की, घोड़े की हड्डी के अवशेष कहाँ से मिले? सुरकोटदा। कहाँ पड़ता है? गुजरात में। ये सबसे ज्यादा बार पूछा गया क्वेश्चन है भाई ये वाला। घोड़े की हड्डी के अवशेष कहाँ से मिले हैं? सुरकोटदा से मिले हैं। ठीक है, कहाँ से मिले हैं? सुरकोटदा से मिले हैं। फिर आ जाता आपका रंगपुर। ठीक है, रंगपुर अहमदाबाद में स्थित है। संधव सब संस्कृति या सिंधु घाटी सभ्यता का उत्तर व्यवस्था का दर्शन मिलता है। यहाँ के अवशेषों में न कोई मुद्रा मिली है, ठीक है, न कोई मातृ देवी की मूर्ति मिली है, धान की भूसी के डेर के प्रमाण मिले हैं, ठीक है, कच्ची ईंटों के दुर्ग व कलश धान के प्रमाण मिले हैं, यानी कि उसके बाद का रंगपुर मिलता है। ठीक है, जो सिंधु घाटी सभ्यता उसके उत्तर काल का। तो ये कई बार बस इसका ये पूछता है कि रंगपुर कहाँ पड़ता है? अहमदाबाद गुजरात। ठीक है, अहमदाबाद गुजरात, साबरमती नदी। हड़ फिर आता है, अब जो हमने पढ़े थे ना हड़प्पा के बारे में, ये स्थल मिले। अब हड़प्पा के लोगों की विशेषताओं के बारे में पढ़ते हैं कि लिपि कैसी थी, उनका सामाजिक जीवन कैसा था, उनका राजनीतिक जीवन कैसा था। ठीक है, तो सारे के सारे अब पढ़ते हैं। ये हमने क्या पढ़ा अभी तक? हड़प्पा संस्कृति क्या थी, या मोहनजोदड़ो या क्या था, ये सिंधु घाटी सभ्यता क्या थी। सबसे पहले हड़प्पा स्थान पर इसकी खोज हुई थी, हड़प्पा सभ्यता बोला गया। सबसे ज्यादा इसके जो अवशेष मिले सिंधु नदी पर मिले, इसको सिंधु घाटी सभ्यता बोला गया। फिर यहाँ पे उत्खनन के दौरान अलग अलग अट्ठाईस सौ क्षेत्र खोजे गए जो कि कुछ महत्वपूर्ण थे, जैसे कि हड़प्पा में हड़प्पा था, मोहनजोदड़ो था, ठीक है, इस प्रकार आलमगीरपुर था। ये ऐसे ऐसे क्षेत्र बहुत खोजे गए जहाँ से ज़्यादा अवशेष मिले हैं और जो एग्जाम में पूछे जाते वो हमने पढ़े। अट्ठाईस सौ के अट्ठाईस सौ नाम आपने तो याद रख सकते हो, नए बुकों बुक्स में लिखे गए हैं। ठीक है, तो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें जितना महत्वपूर्ण था हमने ये पढ़ा।
यूपीएससी का एग्जाम हो, आपका स्टेट पीसीएस का एग्जाम हो या अदर कोई भी एग्जाम हो, तो उसका मतलब ये नहीं होता कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना, उसका मतलब ये भी होता है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा कुछ छोड़ना भी है, क्योंकि आप मार्केट में जाओगे तो इतनी बुक्स मिल जाएंगी, आप कंफ्यूज हो जाएंगे कौन सी पढ़नी है। तो आपको अगर सिलेक्शन लेना है तो ज़्यादा से ज़्यादा छोड़ने पर भी ध्यान दो, ठीक है, छोड़ने पर ध्यान दो, जितना आप पकड़ने पर ध्यान देते हो उससे ज़्यादा छोड़ने पर ध्यान दो। आपके पास जो भी बुक है वह सफिशिएंट है, उसी पे फोकस करो। मार्केट में हर सप्ताह एक नई बुक लॉन्च होती है, ठीक है, आप कोई भी एक बुक पढ़ो। तो मैं कहता हूँ अगर यूपीएससी, स्टेट पीसीएस या कोई भी एग्जाम आपको क्रैक करना है तो ज़्यादा पढ़ने के बजाय ज़्यादा छोड़ने पर भी ध्यान दो, ठीक है। जो आप पढ़ रहे हो सफिशिएंट पढ़ रहे हो, बस ये मान के चलो। अब पढ़ रहे हैं हड़प्पाई लिपि, ठीक है, उनके लेखन की कला कैसी थी। हड़प्पाई लिपि में लगभग चौसठ मूल चिन्ह हैं, चौसठ मूल, ठीक है। अब ऐसे ऐसे चिन्ह लिख दिया कोई कुछ भी करके, हमें पता ही नहीं है क्या लिखा है, न तो हम पढ़ पाए, हमें तो पता है कि कुछ लिखा गया है, ठीक है, लेकिन हमें ये तो नहीं पता। जैसे चाइना की लैंग्वेज कई बार फ़ोन लेते हैं उसमें चाइना की लैंग्वेज होती है, हमें ये तो पता है कि लिखा गया पर ये तो नहीं पता क्या है। वही हाल है ये भी, ठीक है, यही वही हाल है। हड़प्पाई लिपि में लगभग चौसठ मूल चिन्ह है जो सेलखड़ी की आयताकार मुहरों, ठीक है, सेलखड़ी क्या होती थी, मिट्टी को पकाया जाता था और मिट्टी को पकाने के बाद सेलखड़ी बोलते तो उसकी जो मुहर थी, सेलखड़ी की आयताकार मुहरों तांबे की गुटिकाओं आदि पर मिलते हैं, ठीक है। सेलखड़ी यानी कि मिट्टी की पकाई हुई मूर्तियां। इस लिपि का सबसे पुराना नमूना अठारह सौ तिरपन में मिला था और उन्नीस सौ तेईस में पूरी लिपि प्रकाश में आ गई थी, परंतु अभी तक इसको पढ़ा नहीं जा सका, इसलिए इसको आधे ऐतिहासिक काल भी बोला जाता है, यानी जिसका कुछ लिखित दस्तावेज तो है पर पढ़े नहीं गए। ऐतिहासिक, हाँ सॉरी, ठीक है, प्राग ऐतिहासिक, आध ऐतिहासिक और ऐतिहासिक हमने सबसे पहले क्लास में पढ़ा था। प्राग ऐतिहासिक जिसका कोई लिखित साक्ष्य नहीं है, प्राग ऐतिहासिक जिसके लिखित साक्ष्य हैं बट हम पढ़ नहीं पाए हैं, ऐतिहासिक जिसके लिखित साक्ष्य हैं और हम पढ़ भी पा रहे हैं अच्छे से, वो क्या होता है ऐतिहासिक। इसकी लिपि पिक्टोग्राफ, ठीक है, इसकी लिपि को बोलते थे पिक्टोग्राफ, पिक्टोग्राफ, ठीक है, या फिर चित्रात्मक, चित्रों के आकार की थी, जो दाईं ओर से बाईं ओर, जैसे कि यहाँ से लिखना स्टार्ट कर रहे हैं, ये यहाँ से लिखते ऐसे चल रहे हैं, ठीक है, तो इसकी जो लिखने की कला थी वो दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती थी। इस पद्धति को ब्रुस्टोडेफन कहा जाता है। सबसे ज्यादा चित्र यू आकार तथा मछली के आकार के प्राप्त हुए हैं, ठीक है। और सेलखड़ी कई बार पूछा जाता है, सेलखड़ी क्या होते हैं, मिट्टी की पकाई हुई मूर्ति सेलखड़ी बोलते हैं। यहाँ की जो लिपि है वो पिक्टोग्राफ है या चित्रात्मक थी, भाव चित्रात्मक भी कई जगह लिखा होता है, जो कि दाएं से हम जो लिखते हैं आजकल लिखते हैं यहाँ से इस साइड में लिखते जा रहे हैं, लेकिन वहाँ क्या था कि इस साइड से हम लिखते आ रहे थे, ठीक है, इस साइड से हम लिखते आ रहे थे। चलते हैं इससे आगे, ठीक है।
सामाजिक जीवन कैसा था इनका, सामाजिक जीवन कैसा था सिंधु निवासियों का? सिंधु घाटी से प्राप्त अवशेषों के आधार पर उस काल का सामाजिक जीवन का अनुमान लगाया जा सकता है। सामाजिक की इकाई परंपरागत तौर पर परिवार थी, ठीक है, सामाजिक इकाई परिवार थी, परिवार में रहते थे। मातृ देवी की पूजा, ठीक है, यहाँ पे मातृ देवी की पूजा होती थी। इस इस बात पर अनुमान लगाया जाता है कि यहाँ मातृ, ठीक है, मातृसत्तात्मक था। आज क्या है? पितृसत्तात्मक। बोलने में आज भी मातृसत्तात्मक है। किसी की माता ने जो बोल दिया तो पिताजी चुप रहते हैं, आज भी मातृसत्तात्मक है। बोलने को पितृसत्तात्मक बोला जाता है। बोलते हैं कि यहाँ पे क्या है, पुरुष प्रधान देश है। नहीं, आज भी अगर बीवी ने डांट दिया तो फिर आप समझते हो, अगली बात मैं नहीं बोलूंगा। तो मातृदेवी की पूजा और मोहरों पर अंकित चित्र से यह पता चलता है कि हड़प्पा समाज संभवतः मातृसत्तात्मक थी, ठीक है, मातृसत्तात्मक थी, ऐसा अनुमान लगाया जाता है। समाज में विद्वान, पुरोहित, योद्धा जो कि सैनिक वगैरह लड़ाई करने वाले, व्यापारी, ठीक है, आपको पता ही अंबानी अडानी, और श्रमिक वर्ग, ठीक है, ये लोग पहले भी मौजूद थे, आज भी हैं। आवासों की संरचना समाज की आर्थिक विषमता को दर्शाती है। ये पता कैसे चलता है कि जो वहाँ के अवशेष मिले हैं, रहने की व्यवस्था है, उनके आधार पे हम पता लगा सकते हैं। आप भी पता लगा सकते हो, किसी गांव में या दूसरे अनजान जगह पे जाते हो, एक अच्छा सा शानदार बंगलो देखता हो, देखते हो, अच्छी बिल्डिंग देखते हो, आप पता लगा सकते हो कि एक अच्छा धनाढ्य परिवार है, ठीक है। एक गरीब सा है, झोपड़ी पट्टी है, चाहे वो हो पैसे वाला, लेकिन आप अंदाजा तो ये लगाओगे ना ये बेचारा गरीब सा परिवार, ठीक है। एक सामान्य मकान बनाया वो आप अंदाजा लगाओगे ये सामान्य है, ठीक है। राजस्थान में जाओगे तो किले बनाओगे, ये किसी राजा का किला है, ठीक है, कुछ ऐसे पता लगाया जा सकता है। हड़प्पावासी साज सज्जा पर विशेष ध्यान देते थे, यानी कि अपनी साज सज्जा यानी कि श्रृंगार पर। स्त्री एवं पुरुष दोनों आभूषण धारण करते थे, स्त्री और पुरुष। राजस्थान में आजकल भी लोग यानी कि पुरुष अब भी आभूषण धारण करते हैं राजस्थान में। तो, तो यहाँ से प्रसाधन मंजूषा मिली है, चहुदड़ों से लिपस्टिक के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। चहुदड़ों हमने पढ़ा था, वो बताया था कि वहाँ लिपस्टिक के साक्ष्य मिले हैं, काजल के साक्ष्य मिले हैं, कंघे के साक्ष्य मिले हैं, कहाँ से? चहुदड़ों से मिले हैं। सिन्धु घाटी सभ्यता के लोग सूती और ऊनी दोनों प्रकार के वस्त्रों का उपयोग करते थे, ठीक है। सूती और ऊनी प्रकार के वस्त्रों का प्रयोग किया करते थे। और कपास की सबसे पहले यहीं पे खोज हुई थी, ठीक है। कपास के अवशेष मिले हैं। आगे चल के आपके सारे पॉइंट लिखे हैं, ठीक है, मिलेंगे। बातें हैं सामाजिक क्या था ये अपना चला था, सामाजिक जीवन चल रहा था। इस सभ्यता के लोग शाकाहारी और मांसाहारी, शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार के थे। यहाँ के लोग मनोरंजन के लिए चौपड़ और पासा, चौपड़ और पासा खेलते थे, ठीक है। क्या खेलते थे यहाँ के लोगों का खेल क्या था? चौपड़ और पासा था। शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार के थे। अंत्येष्टि में पूर्ण समाधिकरण, ठीक है, ये बात पहले आ चुके थे। पूर्ण समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण और दाह संस्कार तीनों विधियां थी। क्या क्या थी मैंने बता दिया था कि दा ये क्या था, दाह संस्कार में यानी कि उसके संपूर्ण रूप से शरीर का यानी कि जलाया जाता था, ठीक है। और पूर्ण समाधिकरण यानी कि पूरे के पूरे मृत शरीर को जमीन में दफनाया जाता था। आंशिक समाधिकरण यानी कि पहले पशु पक्षियों के लिए छोड़ दिया जाता था, बाद में उसको जमीन में दफनाया जाता था। यहाँ के लोग गणित, धातु निर्माण, माप तोल प्रणाली से, ठीक है, और ग्रह नक्षत्र, ठीक है, आजकल भी ग्रह नक्षत्र चलते हैं। सौ रुपये में आपके ग्रह नक्षत्र ठीक हो जाते हैं, सौ रुपये में आपके खराब भी हो सकते हैं। अगर आपने पंडित जी को सौ रुपये दो सौ रुपये दे दिए तो आपके ग्रह नक्षत्र आज भी ठीक हो सकते हैं, ठीक है। तो मौसम विज्ञान इत्यादि की जानकारी मिलती ही यहाँ पे ये लोग रखते थे, इनकी जानकारियाँ। सिंधु सभ्यता के लोग युद्ध प्रिय कम थे, ठीक है, युद्ध प्रिय कम थे, यानी कि ये आप बोल सकते हो लड़ाई पे ध्यान नहीं देते थे, पाकिस्तान की तरह नहीं थे, ठीक है। ये शांति प्रिय लोग ज्यादा थे, ठीक है, शांति प्रिय लोग ज्यादा थे। श्रमिकों की स्थिति का आकलन कर व्हीलर ने दास प्रथा को स्वीकार किया है, यानी कि श्रमिकों की जो स्थिति थी उससे अंदाजा लगाते हैं कि यहाँ की दास प्रथा थी, ठीक है, यानी कि बंधक मजदूर थे यहाँ के। अब चलते हैं राजनीतिक जीवन। राजनीति कैसी थी, क्या आज का जो राजनीतिक दौर है क्या वैसे ही था क्या? देखते हैं आज की और वहां की। हड़प्पाइयों के राजनीतिक संगठन का कोई स्पष्ट आभास नहीं है, यहाँ पे कोई स्पष्ट आभास नहीं है, आज की राजनीति जैसा यहाँ पे कोई आभास नहीं मिला। चूंकि हड़प्पावासी वाणिज्य व्यापार, ठीक है, बिजनेस में और अधिक आकर्षित थे, इसलिए ऐसा माना जाता है कि शासन व्यवस्था में भी वाणिज्य अथवा व्यापारी वर्ग की भूमिका महत्वपूर्ण थी। आज भी व्यापारिक वर्ग की महत्वपूर्ण भूमिका है, यानी जिसका बड़ा बिजनेस को खरीद सकता को खरीद सकता है, ऐसा बोला जाता भाई मेरे शब्द नहीं है, कभी कल को मेरे पे कोई केस डाल दे, ठीक है, ठीक है। मोहनजोदड़ो का शासन राजतंत्रात्मक न होकर जनतंत्रात्मक था, ये बात हम पहले पढ़ चुके थे कि जनता ही सब कुछ है, ठीक है, जनतंत्रात्मक था। आर्थिक जीवन कैसा था? सिंधु सभ्यता की उन्नति का प्रमुख कारण उन्नत कृषि, क्योंकि उन्नत कृषि क्यों थी कि पानी की उचित व्यवस्था थी, नदियों का क्षेत्र था, अच्छी फसल हो जाती थी, अच्छा अनाज होता था, ठीक है, उन्नत कृषि और व्यापार था। अतः इस काल में अर्थव्यवस्था ही सिंचित कृषि अधिशेष, पशुपालन, विभिन्न दस्तकारियों में दक्षता और समृद्ध आंतरिक और विदेश व्यापार पर आधारित थी। आज भी जहाँ पे पानी की अच्छी व्यवस्था है, अच्छी खेती बाड़ी होती है, वहाँ पे अच्छी फसल का उत्पादन होता है, तो वहाँ के लोग हैं वो ज़्यादा काम पे ध्यान नहीं देते, खेती पर ही कर लेते क्योंकि अच्छा अनाज हो जाता है और पशुओं रख लेते हैं, पशुओं से आपको दूध दही खाने को मिल जाता है। आज भी ऐसी ज़्यादा हरियाणा पंजाब में तो आज भी ज़्यादा चलता है ऐसा, ठीक है, या आर्थिक जीवन था। अब चलते हैं सिंधु सभ्यता का व्यापार केवल सिंधु क्षेत्र तक ही सीमित नहीं था, अपितु मिस्र, देखो ये जो पॉइंट है ना इंपॉर्टेंट है, मिस्र में भी बिजनेस होता था यहाँ का, मेसोपोटामिया में भी, मध्य एशिया में भी यहाँ के बिजनेस चलते थे, यानी कि बिजनेस थे। कैसे पता चला कि ये बिजनेस वहां तक चलता था? क्योंकि यहाँ की मुहरें वहां मिली है, वहां की मुहरें यहाँ से मैच होती हैं। यानी कि एक राजा है, ठीक है, मैंने पिछली क्लास में पढ़ाया था ना, पंचमार्ग सिक्के, आहत सिक्के, ठीक है, तो सिक्के वगैरह हमारा कोई भी एक स्लोगन है, लोगो है, हमने एक पैसा बनाया है, यानी कि ये वहाँ के राजा को दे देना, बदले में आपको वे दे देगा। वहाँ के राजा ने हमारे पास भेज दिया और हमने बदले में उसको वस्तुएं दे दी, ठीक है। तो यहाँ के मुहरे से पता चलता है कि हमारा व्यापार वहाँ तक होता था। और सिन्धु घाटी सभ्यता का आपस का जो व्यापार था वो वस्तु विनिमय प्रणाली था। वस्तु विनिमय प्रणाली जिसका मतलब होता है कि आपने मुझे बाजरा दे दिया, मैंने आपको गेहूं दे दिए खाने को, ठीक है, ऐसे होता था वस्तु विनिमय। सैंधव सभ्यता के प्रमुख बंदरगाह लोथल, रंगपुर, सुरकोटदा, प्रभा, स्पाटन आदि थे। हड़प्पा सभ्यता में माप की दशमलव प्रणाली, दशमलव प्रणाली माप तोल की इकाई देखिए आगे सोलह के गुणक में थे, सोलह बत्तीस चौसठ, जहां पे आज कल फोन की मेमोरी वगैरह आते हैं ना, बत्तीस जीबी, सोलह जीबी, चौसठ, एक सौ अट्ठाईस, ठीक है, आजकल तो ये ज़्यादा भी हो गई है फ़ोन में। तो इस सभ्यता के लोग गेहूं, जौ, राई, मटर, तिल, सरसों, कपास आदि की खेती किया करते थे। सबसे पहले कपास पैदा करने का श्रेय सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को जाता है, कपास, ठीक है। यूनानियों ने इसे सिंडन नाम दिया, ठीक है, सिंडन, ठीक है, सिंडन नाम दिया, जो सिंधु से ही निकलता है। ये लोग तरबूज, खरबूज, नारियल, अनार, नींबू, केला जैसे फलों से भी परिचित थे। यहाँ के प्रमुख खाद्यान्न गेहूं और जौ थे, ठीक है। तो उस टाइम पर भी तरबूज खरबूज, गर्मी आ रही है, तरबूज खरबूज खाएं आप चक्कर। चलते हैं आगे। कृषि कार्य हेतु प्रस्तर, पत्थर, ठीक है, पत्थर एवं कांस्य औजारों का प्रयोग किया जाता था, ठीक है। कृषि के लिए कुछ भी औजारों का प्रयोग किया जाता था, वो या तो कांस्य के बनाए जाते थे या पत्थर के बनाए जाते थे। इस सभ्यता में फावड़ा या फाल नहीं मिला, फावड़ा वगैरह नहीं मिला। ये सभ्यता लोग लकड़ी के हलों का प्रयोग किया जाता। ऐसा अनुमान है कि ये लकड़ी का हल बना के प्रयोग करते थे, ठीक है। अब बनवाली से जो मिट्टी का हल मिला है वो मिट्टी का वो खिलौना है, न कि वो खेत की जुताई के लिए। सैंधव नगरों की, सैंधव नगरों में कृषि पदार्थों की आपूर्ति ग्रामीण क्षेत्रों से होती थी, इसलिए अनानागार नदियों के किनारे बनाए जाते थे, ठीक है। सैंधव सभ्यता में कृषि पदार्थों की आपूर्ति ग्रामीण क्षेत्रों से होती थी और जहाँ पे यानी कि नदियां नजदीक थी वहां से आपको पता है बोट अथवा नाव से सामान लेना आसान हो जाता था। तो ऐसी जगह अनानागार बनाए जाते थे नदियों के किनारे, ताकि हम कोई वस्तु लेके आए या समुद्र से लेके आए, बाद में नदियों से लेके आए तो हमारे लिए आसान हो जाए और जब हमें भेजना हो तो भी हमें आसानी से हम वहाँ भेज सकें। कृषि उन्नति के साथ पशुपालन का भी विकास हुआ, ठीक है। पशुपालन से हमें क्या था कि वहां से जैसे कि सामान ढुलाई में भी फायदा हो जाता है और जैसे कि पशुओं से हमें दूध, दही वगैरह, मक्खन वगैरह भी मिल जाता है, तो ये भी विकास हो, हुआ था उसमें। कृषि कार्यों एवं व्यापार तथा परिवहन में पशुओं की महत्वपूर्ण भूमिका थी। पशुओं में कुबड़ वाले सांड, ठीक है, ये एग्जाम में कई बार आता है, कुबड़ वाले सांड, भेड़, बकरी, ये कुबड़ वाले सांड के बारे में कई बार पूछा जाता है। कुत्ते आदि होने का अनुमान है। गुजरात के निवासी हाथी पालते थे भाई, गुजरात के निवासी हाथी पालते थे। आज का एक गुजरात का निवासी हमारे देश में है, उसे पता है क्या क्या पाल रखा है, समझ गए, समझ जाओ फिर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब है धार्मिक जीवन, ठीक है। अब उनके धार्मिक जीवन में धर्म की प्रवृत्ति कैसे, उनके विचार कैसे थे धर्म के प्रति, ठीक है। तो धार्मिक जीवन भी देख लेते हैं हम, लगते हाथ लगे हाथ देख लेते हैं। संधव निवासी ईश्वर की पूजा मानव, ईश्वर की पूजा मानव, वृक्ष एवं पशु तीनों रूपों में करते थे। तो भगवान को मानते थे, मानव की मूर्तियों भी के बारे में भी वृक्ष पूजा करते थे। आजकल भी जैसे कि पीपल के पेड़ों की पूजा करते हैं कई बार, ठीक है, पशुओं की पूजा भी करते थे, तीनों रूपों में मानते थे। इस सभ्यता के लोग भूत प्रेत, तंत्र मंत्र आदि में विश्वास करते थे। ताबीज, ठीक है, ताबीज आजकल भी चलते हैं ना, ताबीज, बाबाओं के ताबीज। ताबीजों के आधार पर जादू टोने में विश्वास करने था। कुछ जगहों पर मुहरों पर बलि, ठीक है, बलि के दृश्य अंकित किए गए, यानी कि कोई जीव है, कोई बलि, उसकी बलि दी जा रही है, उसके भी दृश्य मिले हैं। तो यानी कि बलि प्रथा का भी अनुमान लगाया गया है, बलि यानी कि बलि प्रथा का भी अनुमान लगाया गया है ताबीजों के आधार पर। यहाँ पे जादू टोना वशीकरण वगैरह, ये किसमें थे भाई जादू टोना वशीकरण, कौन से वेद में थे, कमेंट करके बताएं। याद है कुछ? वेद कौन से थे? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। तो ये अथर्ववेद में थे, ठीक है। जादू टोना वशीकरण औषधियां किसमें थे? अथर्ववेद में थे। ये आप, आप पढ़ चुके हो, मैंने सारे पढ़ा दिए थे, ठीक है। ये लोग मातृदेवी, रुद्र देवता, पशुपतिनाथ, लिंग योनि आदि की पूजा करते थे। इसके अलावा सैंधववासी वृक्ष, पशु, सांप, पक्षी, इनसे भी ये परिचित थे, ठीक है, इनकी भी पूजा करते थे। विशाल स्ना-, स्नानागार का प्रयोग संभवतः धार्मिक अनुष्ठान या सूर्य पूजा के लिए होता था, जो कि मोहनजोदड़ो में मिला है। सबसे बड़ा विशाल स्नानागार कहाँ मिला है? मोहनजोदड़ो में, ठीक है। और इसका प्रयोग किस लिए किया जाता था? धार्मिक अनुष्ठान के लिए किया जाता था। कालीबंगा से प्राप्त अग्निकुंड के साक्ष्य के आधार पर, ठीक है, अग्निकुंड के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? कालीबंगा। कालीबंगा कहाँ है? राजस्थान में, ठीक है, घग्गर नदी पर, जिसका मतलब होता है काले रंग की चूड़ियां। इसके आधार पर कहा जा सकता है कि अग्नि का स्वास्तिक, स्वास्तिक यानी कि कुछ इस प्रकार का जो निशान होता है इसको स्वास्तिक बोलते हैं, स्वास्तिक ऐसे होता है ना, स्वास्तिक, स्वास्तिक आदि की पूजा की जाती थी। स्वास्तिक और चक्र सूर्य की प्रतीक थे, सूर्य की पूजा के प्रतीक थे स्वास्तिक, ठीक है, ये मिले हैं। और ये किसके प्रतीक थे? स्वास्तिक सूर्य पूजा के प्रतीक हैं। छंदवासी पुनर्जन्म में भी विश्वास करते थे, यानी कि एक बार इंसान की मृत्यु हो जाती है तो उसका फिर से जन्म होता है, पुनर्जन्म उसी को बोलते हैं। यानी कि इंसान मर गया, उसकी डेथ हो गई, उसके बाद फिर से उसका जन्म होता है, उसको बोलते हैं पुनर्जन्म। ये लोग पुनर्जन्म में विश्वास करते थे। मृत्यु के बाद दाह संस्कार के तीन तरीके प्रचलित थे, हम पहले बता चुके हैं, पूर्ण समाधान, आंशिक समाधान, कलश समाधान, ठीक है।
इस, इसके, इनके धार्मिक दृष्टिकोण का आधार यह लौकिक तथा व्यवहारिक अधिक था। मूर्ति पूजा का आरंभ संभवतः ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि मूर्ति पूजा, ठीक है, सिंधु सभ्यता से ही होती है। हड़प्पा से प्राप्त एक मरण मूर्ति के गर्भ से निकलता हुआ पौधा दिखाया गया है, यानी कि एक मूर्ति पाई गई है, एक स्त्री के गर्भ से पौधा निकलता हुआ दिखाया गया है, जो कि उर्वरता की देवी माना गया है जिसको, ठीक है, ये पाया गया है। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। सिंधु सभ्यता के पतन के कारण, ऐसे क्या कारण रहे कि ये सिंधु सभ्यता इतनी विकसित थी, नालियां अच्छी बनी हुई थी, सड़कें चौड़ी थी, नब्बे डिग्री पे काटते थे, पक्के मकान थे, व्यापार का अच्छा साधन था, ठीक है, नदियों के किनारे थे, सब कुछ इतना हमने अच्छा अच्छा पढ़ा, फिर इसका पतन क्यों हुआ? ठीक है, पतन के कारण देखते हैं। हड़प्पा सभ्यता की उत्पत्ति की तरह इसके पतन के लिए भी कोई एक कारण उत्तरदायी नहीं था। इस सभ्यता के प्राचीन अवशेषों के अध्ययन से यह पता चलता है कि अपने अंतिम समय में यह पतनोन्मुख रही। अंततः द्वितीय सहस्त्राब्दी ईस्वी पूर्व के मध्य सभ्यता पूर्णतः विनाश हो गई थी। इसका मुख्य पतन का कारण था ग्रामीण सभ्यता की ओर हो गई थी। और ऐसा माना जाता है कि सूखा पड़ गया होगा, यानी कि अकाल हो गया होगा, या तो अकाल पड़ा होगा, ठीक है, या फिर बाढ़ का कारण रहा होगा। अलग अलग कारण यहाँ पे बताए गए हैं। अकाल या बाढ़ के कारण भी इसका पतन माना जाता है, ठीक है, अकाल और बाढ़ के कारण भी इसका पतन माना जाता है। अब है कुछ सम इंपॉर्टेंट की पॉइंट जो कि एग्जाम में डायरेक्ट ही पूछते हैं। ये वो पॉइंट्स हैं जो कि डायरेक्ट ही पूछते हैं एग्जाम में, ठीक है, डायरेक्ट ही पूछते हैं। तो ये मेरे हिसाब से आपको अपने आप से पढ़ लेने चाहिए, ठीक है, अपने आप से। बाकी मैं एक बार थोड़ा सा रिकैप ले लेते हैं, एक बार चर्चा कर लेते हैं। वैसे हम सारी बातें पढ़ चुके थे इनके बारे में। भवन निर्माण की कला को बोलते हैं वास्तुकला, और भारत में वास्तुकला का, का आरंभ सिंधु वासियों ने किया था। भारत में वास्तुकला का, ठीक है, प्रारंभ किसने किया था? सिंधु वासियों ने किया था। चावल के उत्पादक से परिचित थे वो लोग, चावल के उत्पादन के बारे में जानते थे, ठीक है। चावल के उत्पादन का साक्ष्य लोथल और रंगपुर से मिले हैं। गन्ना का कोई साक्ष्य नहीं मिला, यानी कि उसमें गन्ने का कोई साक्ष्य नहीं थे। लोथल एवं सौराष्ट्र से बाजरे की खेती, ठीक है, तो गन्ने के साक्ष्य नहीं मिले और सौराष्ट्र से बाजरे की खेती, रोजदी गुजरात से रागी के विषय में भी साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। बाजरा, रागी ये मोटे अनाज होते हैं, ये आपको जरूर इनका सेवन करना चाहिए, आप में मतलब बॉडी में प्रोटीन वगैरह काफी मिलती है इनसे, ठीक है, बाजरे और रागी से। मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति शिव मुहर को जॉन मार्शल ने अर्ध शिव की संज्ञा दी है, ठीक है, अर्ध शिव की संज्ञा दी है। इसमें एक त्रिमुखी पुरुष है जो कि एक चौकी पर पद्मासन, ठीक है, मुद्रा में बैठा हुआ है, ऐसे ना जैसे कि हम ध्यान करते हैं, इस मुद्रा में बैठा हुआ है। उसके सिर में सींग है तथा कलाई से कंधे तक, कंधे तक एक उसकी दोनों भुजाओं में चूड़ियां युक्त हैं। उसके दाएं बाएं व, ठीक है, दाएं व दाएं बाघ व हाथी, ठीक है, एक हाथी, बार थी, गेंडा, भैंसा उसके नीचे उत्कीर्ण है, एक हिरण भी उस आकृति में उत्कीर्ण है। ये तो हमने थोड़ा सा पॉइंट वीक छोड़ दिया कि वो आकृति हमने नहीं लगाई, लगा लेनी चाहिए। तो ऐसे आप अपने अब देख रहे हो क्लास तो एक बार उसकी मतलब वो पिक्चर आप देख सकते हो, ठीक है। एक ऐसे आसन में एक व्यक्ति बैठा है जिसको आधशिव की उपाधि दी गई है। आप नेट से इसकी आकृति देख सकते हो। सिंधु सिंधुवासियों को गेंडा यानी भारतीय गेंडा का एकमात्र प्रमाण मिला है, आमरी से मिला है। बंदर, भालू, खरा आदि जंगली जानवरों से भी ये ज्ञान था इनको। इनकी पुष्टि मुहरों, ताम्र तस्करियों आदि पर अंकित है। ये ऐसे अंदाज लगाए जा सकते हैं कि कुछ मुहरें मिली हैं, कुछ आकृतियां, कुछ पात्र मिले, उन पर इनके फोटो हैं, तो यहाँ से हम अंदाजा लगा सकते हैं कि लोग इनके बारे में जानते थे, ठीक है। आप जानते हैं आपको कोई वस्तु, कोई भी जानवर है, कोई भी और चीज़ प्रिय है, यानी कि आप अपने पिताजी से काफ़ी प्रेम करते हैं, तो एक समय पे उनकी डेथ हो जाती है तो आप उनकी एक मूर्ति बनवा देते हो, स्थापित कर देते हो अपनी किसी पर्सनल जगह पे, ठीक है। तो ऐसे जो लोग जिससे ज़्यादा प्यार प्रेम करते हैं उनकी मूर्तियाँ या उनकी चित्रात्मक कुछ वो लगवा देते थे। शेर का कोई साक्ष्य नहीं मिला है, ठीक है, शेर का कोई साक्ष्य नहीं मिला है। सिंधु सभ्यता में सिक्कों मुद्रा का प्रचलन नहीं था, तो वस्तु विनिमय प्रणाली थी। वस्तु विनिमय सबसे बड़ी ये थी, वस्तु के बदले वस्तु, ठीक है, वस्तु विनिमय प्रणाली थी, जिसका मतलब क्या था, वस्तु के बदले वस्तु, ठीक है, वस्तु के बदले वस्तु, वस्तु के बदले वस्तु। एक व्यक्ति के पास एक वस्तु थी, दूसरे के पास वो नहीं होती थी, यानी कि अपनी इच्छा अनुसार भाई मुझे ये वस्तु दे दो, मैं आपके लिए ये वस्तु दे देता हूँ, ठीक है। ये वस्तु विनिमय प्रणाली थी, वस्तु के बदले वस्तु, ये माध्यम था। सिंधु सभ्यता के काल में पोत निर्माण यानी कि नाव के लिए समुद्री व्यापार होने की पुष्टि लोथल के गोदीवाड़ा के साक्ष्य मिले हैं, यानी यहाँ से व्यापार किया जाता था। पश्चिम भारत एवं मकरान के तटवर्ती क्षेत्रों में सिंधु की सभ्यता बस्तियों संभवतः समुद्री पार जितना भी था, बाहर से ज्यादा मिस्र, मेसोपोटामिया यानी कि यहाँ से व्यापार किया जाता था। मेसोपोटामिया जो कि इराक में से व्यापार संपर्क स्थल व समुद्री दोनों भागों से था, ठीक है, जो समुद्री और स्थल से, स्थल से भी और समुद्री से भी दोनों भागों से व्यापार होता था। सिंधु सभ्यता मेसोपोटामिया के बीच होने वाले व्यापार में अफगानिस्तान और ईरान के क्षेत्रों के मध्यवर्ती भूमिका थे, जबकि जलमार्ग से होने वाले व्यापार में फारस की खाड़ी से स्थित बहरीन द्वीप से मध्यवर्ती भूमिका थी, ठीक है। यानी कि अगर स्थल से आते थे तो ये पाकिस्तान या अफगानिस्तान ईरान आते थे, नहीं तो ये इसके फारस की खाड़ी से भी ये जल द्वारा यानी कि समुद्री मार्ग से व्यापार करते थे। सिंधु नगरों की खुदाई से किसी भी मंदिर के अवशेष नहीं मिले हैं, यानी उस टाइम पे मंदिर नहीं बनाए जाते थे, ओनली मूर्ति पूजा थी। मंदिरों का निर्माण गुप्त काल में हुआ है, मंदिरों का निर्माण गुप्त काल में हुआ है, ठीक है। मंदिरों का निर्माण कब हुआ है? गुप्त काल में, ठीक है, गुप्त काल।
मंदिरों का निर्माण कब हुआ? गुप्त काल में। मोहनजोदड़ो से प्राप्त मुहर पर स्वास्तिक का अंकन सूर्य पूजा का प्रतीक माना जाता है। सामान्यतः मृतकों को उत्तर दक्षिण क्रम में, ठीक है, नॉर्थ टू साउथ, उत्तर की तरफ सिर और दक्षिण की तरफ उसके पैर रखे दफनाया जाता था। इसके अपवाद हड़प्पा और कालीबंगा में मिलते हैं, ठीक है। हड़प्पा और कालीबंगा में सिर दक्षिण की तरफ और पैर उत्तर की तरफ करके दफनाया जाता था, ठीक है, हाँ उत्तर में, ठीक है। और लोथल में पूर्व पश्चिम में, रोपड़ में पश्चिम पूर्व में, यानी कि अलग अलग जगह की अलग अलग क्वालिटी थी, ठीक है, ये ध्यान रख लेना। चलते हैं छत्तीस और सैंतीस, लास्ट पेज है क्या। सामान्यतः एक कब्र में एक ही व्यक्ति को दफनाया जाता था, लेकिन कालीबंगा में तीन युगल, ठीक है, युग्म समाधिकरण मिले हैं, जिसमें एक कब्र में दो दो मृतक दफनाए गए। हो सकता है भाई पति पत्नी हो, बड़ा गाढ़ा प्रेम हो, सोचा कि मृत्यु के बाद दोनों को इकट्ठा ही दफना दे, ठीक है, तो ये भी दफनाए जाते थे। कहीं कहीं से मृतकों के साथ अंत्येष्टि सामग्री यानी कि उनके द्वारा प्रयोग की गई वस्तुएं जैसे कि मिट्टी के बर्तन, आभूषण, उपकरण, दीप, दर्पण आदि भी मिले हैं। जैसे कि आज के समय पर भी क्या करते हैं, किसी इंसान की मृत्यु हो जाती है तो उसके साथ उसकी कुछ सामान्य प्रयोग की गई वस्तुएं भी वहां पे दफना दी जाती हैं। तो ये परंपरा पहले से ही चली आ रही है। आग में पकी ईंट से बनी मूर्तिकार टेराकोटा फिगरीन मूर्तिकार कहते हैं। इसका प्रयोग खिलौने व पूज्य प्रतिमाओं के निर्माण में होता था, ठीक है। ये प्राय मानव व पशु पक्षियों की, की प्राप्त हुई है। मानव, ठीक है, मानव मृण मूर्तियां ठोस जबकि पशु पक्षियों की मूर्तियां खोखली थी। आश्चर्य की बात यह है कि गाय की मृण मूर्तियां नहीं मिली, गाय की मृण मूर्तियां नहीं मिली हैं, जबकि हाथी, गेंडा, हिरण और इसके अंकन मिले हैं, ठीक है। गाय का महत्व वैदिक काल में, सिंधु घाटी के बाद वैदिक काल आता है तब जाके गाय, गाय का अवशेष, गाय का महत्व बढ़ता है, ठीक है। और चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट पेज पे, ठीक है। मोहनजोदड़ो से प्राप्त ऋषभ की मूर्तियां मिली हैं जो शक्ति का प्रतीक है। पशु कुबड़ वाला, ठीक है, स्त्री वर्ण मूर्तियां अधिक मिलने से सिंधु सभ्यता का मातृ सत्तात्मक समाज का पता चलता है। सिंधु सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता थी तथा यहाँ के लोग लोहे से परिचित नहीं थे, ठीक है। यहाँ के लोग कांस्य से परिचित थे, लोहे से परिचित नहीं थे, कांस्य से परिचित थे, ठीक है, कांस्य से परिचित थे।
कांस्य से परिचित थे, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता में मातृसत्तात्मक उपासना सर्वाधिक प्रचलित थी, ये मूर्तियां पूजा भी करते थे। मोहनजोदड़ो व कालीबंगा से प्राप्त कुछ मुहरों पर पशु, पशु की बलि, ठीक है, पशु बलि का मतलब पशु बलि के भी निर्माण मिले, प्रमाण मिलते हैं। लोथल से आटा पीसने के पाटे चक्की के दो पार्ट भी मिले हैं, यानी कि आज के समय में घरों में जो चक्की होती है जहाँ से अनाज की पिसाई होती है, गेहूं की पिसाई होती है, उसके दो पार्ट भी मिले हैं, ठीक है। एक छोटी सी मिस्टेक थी, ये मैंने थोड़ा यानी हाँ है वो ला सेलखड़ी, ठीक है, सेलखड़ी एक श्वेत रंग का पत्थर था भाई, ठीक है, सेलखड़ी श्वेत रंग का पत्थर था जिससे हम क्या करते थे, कुछ पाउडर वगैरह बनाते थे। श्वेत रंग का मृद पत्थर होता था जिसका प्रयोग था क्रीम पाउडर वगैरह के लिए, पाउडर वगैरह के लिए प्रयोग किया जाता था सेलखड़ी। और एक जो शब्द और था जो कि चलो जो भी है, ठीक है, ये आज की क्लास थी अपनी। इस क्लास में हमने क्या कहाँ से पढ़ा था, एक बार स्टार्ट करते हैं हम बिल्कुल जीरो लेवल से। ये अपनी सिन्धु घाटी सभ्यता थी। इसमें कुल मिला के आपको पीडीएफ के रूप में कितने पेज मिल जाएंगे भाई, थर्टी, थर्टी सेवन पेज मिल जाएंगे इसमें, थर्टी सेवन। और प्रत्येक पॉइंट आपको मिल जाएगा। यहाँ हमने मैपिंग से स्टार्ट की थी, इसका क्षेत्र नॉर्थ साउथ उत्तर से दक्षिण ग्यारह सौ किलोमीटर, ईस्ट वेस्ट सोलह सौ किलोमीटर था। इसकी आकृति त्रिभुजाकार थी। ऊपरी पॉइंट मांडा था, निचला पॉइंट दैमाबाद था, पूर्वी पॉइंट आलमगीरपुर था, पश्चिमी पॉइंट सुरकोटदा था, मोहनजोदड़ो, सिंधु से जो जो मेहरगढ़ वगैरह जितने भी हैं ये हमने देख लिए। यहाँ पे जो जरूरी चीज़ें थी यहाँ की, और ये कुछ है आपका, मेरे हिसाब से कोई पॉइंट बचता नहीं है, ठीक है। तो अगर फिर भी आपको लगता है तो आप कमेंट करके बता सकते हो। हाँ, पीडीएफ डाउनलोड कर लेना Shikshayug टू पॉइंट जीरो ऐप से, और पीडीएफ डाउनलोड करके आप अपने फ़ोन से पढ़ सकते हो, अपना खुद अलग से भी प्रिंट भी निकलवा सकते हो। हाँ, प्रिंट के लिए यानी सॉरी कि पीडीएफ के लिए आपको ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा Shikshayug टू पॉइंट जीरो, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सिंधु सभ्यता के बाद अगला जो अपना टॉपिक होगा वो वैदिक सभ्यता पढ़ेंगे, ठीक है। इसके बाद का जो अगला पॉइंट होगा, इसके बाद का वो अपना इससे आगे का जो पॉइंट आएगा वो हम पढ़ेंगे वैदिक सभ्यता, ठीक है। इसका अगला पॉइंट होगा वैदिक सभ्यता। हम कौन सा पढ़ेंगे, वैदिक सभ्यता। आगे चले, ठीक है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में, और मुझे उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा लेक्चर, कंटेंट अच्छा लगा होगा। अगर आपको कंटेंट अच्छा लगता है वाकई में और नोट्स अच्छे हैं, कंटेंट में कुछ दम है, तो वीडियो को आप शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें, किसी ज़रूरतमंद बच्चे को ये वीडियो मिल सके। ठीक।